तुम लोग का लेडर कौन है माधुरी यानि कि मैं और कौन बहुत चरवी चरगी है इस जब से बता दो तुम लोग का लेडर कौन है अपने आप को तिसमार खा समस्ता है कौन जो मेरी बहन से प्यार करता है उसका नाम पता-बता मुझे नहीं पताएंगे तो क्या कर लोगे क्या शाय की हंडी को बाहर फेक दो गे सारे समोसों को बाहर फेक दोगे और्सीयों को तो नोच तो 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 इस होटल का सत्य अनाश कर दे तुम चुपरा हो ना तुम्हें डरने की कोई जुरुवत नि मैं हूँ ना हम साथ साथ हैं देखो ठागुर साब इस होटल का मालिक मैं हूँ इस गुरुप से मुझे कोई लेना देना नहीं है करतार लीडर मैं ही हूँ देखिये आपकी लड़की उस लड़के से प्यार करती है दोनों शादी करना चाहते हैं अगर आपने शादी से इंकार किया तो आपकी लड़की जान भी दे सकती है दो प्रेम करने वालों को जुदा करने से कुछ नहीं होगा उनकी शादी करा दीजिए इसमें बुरा क्या है वो मेरी लड़की है मैं सोचूँगा मेरी मर्जी के खिलाफ अगर वो शादी करेगी तो मैं उसे जिंदा गार दूगा वो किदर है भे ठाकुर साब मेरा कहना मा काठ दा लूँगा तमीजिस से अका कहा एकि तमीजिस वेक ब्लड़की की मर्जी से उसकी पसंद के लड़के से उसके शाधी करवाएके उससे जिंदगी देना चाहता है और तुम उसके खिलाब जाकर उसे उससे जिंदा लाज बनाना चाहते हो कैसे इंसान हो तुम्लों कि क्या बेशाले तू कौन है इसएर्या का जादा है क्या हाहा क्या एसर जादा है क्या है क्युए कर दूद एफ अर्ड़ लो ज्वेसं हो झाल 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 कि अब बोल है जिस किसी ने भी मेरे पर हाथ उठाने के कोशिश की है उसे हमेशा के लिए गाउच होने के लिए मजबूर करती है मैंने आउट अब निकर हैं एए सारे गाउ में अकेला मैं ही हूँ मेरे निकर को हाथ लगाने वाला कोई माई का लाल पैदा निवा है अपनी निकर निकाल कर दे मुझे मेरा पसीना पोचना आयला है आया बड़ा आया निकर वाला भाय निकर वाला कर दो कर दो कि कर दो कर दो हनाạnh हाई कर दो खिया मुस पानी हाई कर दो Anda, कि ए भाई कि लुक tipping महँ Clayton परसको सब लंब हुआं nod पुराज करें नाथ युटूर भीथरेबास जाने बाडि़ाए सुट्वियों, तोड़ी देए वी तरफिक की नमट सर्फोर्पंपर आररेजरेऩ थे। फिरेटर भी छेक की नमी तरफिक की नम्मट सर्फिक तरफिक सानल नम्मा तरफिक था। हुआ है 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 यह घेड पर क्यूंख खड़ा है तो या बाहर आजा या फिर अंदर जा पिछ की अजनल भीच में कि क्या हो रहा है सब को कबर करने के लिए हम हगाव कुद को बहुत हैंसम समझ आग क्या चो सब को तुम दिखाना चाहते हो पूना से लेके हैदराबाद तक मच्छर की तरह मेरा खून चूसे तरह मेरा कून चूसे तरह में नहीं है सॉरी है मैं वाट्स नंबर चौदा नंबर तुम ही हो क्या जी हाँ आपका नाम सनी है जी हाँ धत तरे की तुम कोई टीवी आइटिस्ट होगे हम यह समझे थे आस्त अब आपके तरह बीच में रास्ता रोके खड़ा है यह भाई को जाने देना साइड में हाट हाट गया ना यार आने दो कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि ऐसे मनुष्य है यह द्यान भंकर द्यामारा कि सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे रूंद ये नजर तनमन हम हारे बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे तु है जुनू तु है सुकून तेरा रूप देखना जजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है वाव सिंपली सुपब सर बहुत बढ़िया गाते हैं आप कांग्रेट सेंक्यू आपका गाना सुनकर दिल में कुछ-कुछ होने लगा था यह लड़की है मालती है यह संदर यह प्रवीन साइट प्लीज साइट इतना मत तडप रहे तेरा स्पेशल इंट्रोड़क्शन कराता हूं तू भी क्या याद करेगा सर इसका नाम है चरपती आकार गणपती गाव तिरूपती और इसकी मा बैचारी भूख से तडप कर मर गई बाप चार टाइम खाके मर गया मैं एक्चिली हैद्राबात से एजुकिशन टूर के लिए पून आई थी आप यहीं रहते हैं क्या सर आप यहां पर जॉब करते हैं क्या नहीं आपका क्या कोई बिजनिस है नहीं यार यह घूमने के लिए आया होंगे है ना अच्छा नहीं यार तो फिर आप कहा से रहें स इस नहीं हो सकता सर आप हमसे मजाख कर रहें ना नहीं मैं सच कहा रहा हूँ साथ साल के जिल की सजा काटकर मैं आज ही छूटकर आया हूं साथ साल की जेल की सजा काटने की वज़ा रेप, मर्डर, रॉबरी ये सब गुनाह करने वाले को इतनी लंबी सजा मिलती है तो फिर आप कि आपो, ये अदू है अज sour कै ये अलुफल्वि अटै जय करता ही वालतोlle का ये आलुफल्डर हर्यो्य मैं, इस लिए, कर नहीं रख नमें बाहरे हरे आख़ने का म ? रुक जाओ, रुक जाओ, पुझे दो, आंटी यह हमारा है आंटी तुम्हारा है क्या? आंटी, ले लो वोट्स यूर नेम? मोनीका अच्छा आंटी, फेस्ट ब्लॉग का रहने के लिए आप ही आई हैं ना? बिल्कुल जोही, तुम्हें कैसे पता? आप लोगों को अपने सामान ले जाते हुए देखा था, बाइ आंटी, बाइ आंटी, यह सो क्यूट, थैंक यू फैन और टूब लाइट मैंने फिट कर दिया है, और कुछ कामोगत मुझे बुला लेना, अच्छी बात है दादी मा, दादी मा, हाँ, क्या है बेटा, सामन सब आगया है ना, सब कुछ आगया है, घर बहुत बढ़िया है ना, उधर तो मेरा दम गोड़ता था, इस घर को देखो, कितना बढ़ा, कितना अच्छा है, यहां सब कुछ पास में भी है, एक तरफ जेनरल स्टोर, दूसर तरफ राशन की दुकान, उसके बाजो में लॉंडरी को दुकान, और उसके बाजे, इसका मतलब आपको यह जगा बहुत पसंद आई, मुझे बहुत पसंद आई, तुझे एक चीज दिखाते हूँ, आ, आ, देख तो, यहां से तेरा कॉलेज कितना नस्दीग है, आज से नहाध होकर तैयार हो जा, हम लोग मार्केट जाकर पूजा का सामाल लेकर आते हैं, दादी मा, चल बेटा, सत्यम शिवं सुन्दरं, ओ मंगलं मंगलं, लव ही जिन्दगी है, लव ही बंदगी है, तुझे ढूंड ये नजल, तनमन हम हारे, बस चा सांसों में मेरी, अर्मा तुम सारे, तू है जुनू, तू है सुपू, तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे, सत्यम शिवं सुन्दरं, ओ मंगलं मंगलं, लव ही जिन्दगी है, लव ही बंदगी है, के बंदगी है, तेरों में बंदगी है, तनमन हम इस बंदगी है, तनमन हम तो जो एक बंदगी है, दुनियाओं से देखे मन में है किसके क्या कभी ना कोई सूचे दिल की है मेरे वो सपनों की रानी मैं हूँ सागर तो वो लहर है दीवानी खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझ को ही सपनों में हर पल तुँ आए सच में मिले ना कभी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कदमों में है तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्बू से महके मेरी सांसे नस नस में मेरे मिसरी सी घुली कोयल से तेरी मीठी है बोली तू है सुकू मेरे इस मन का कर ले तू मेरा यकी तेरे पिना मैं जीना सकू तुम हो मेरी जिन्दगी की तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम अंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही पंदगी है तुझे ढूंडे ये नजर तनमन हम हारे बस चासा सुमे मेरी अर्मा तुम सारे तू है जुनुम तू है सुकूम तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है मेरे भगवान कितनी देर हो गई मुझे इतनी गेहरी मीन कैसे लगई मुझे अरे भगवान भाग्यवान भाग्यवान टाइम कितना हो गए तुम्हें पता है उदर कपके दुकान खुल गई होगी मैं लेट पहुचूंगा तो ग्रांको का क्या होगा क्यों भाग्यवान मेरे लिए उटके जल्दी से नाश्ता त्यार नहीं कर सकती महराने की तरगुंगी बनकर पेपर लेकर बैठी हुई है सुबह के समाचार छोटा नगर शुक्रवार नवंबर चौधा बेट कॉफी पहुचाने के बाद भी टांट खाती हुई पत्मी कॉफी तो लेकर आई लेकिन जगा-जाक्च्व नहीं अपने प्यारे से पती को दिलो जांसे चाहते हुए भी उसके मन की कामना पूरी करने सब्सक्राइब करने के बाद भी सवालों से जूचती एक मजबूर जिम्मेदार करता व्यपुर्ण बीवी क्यों अरे हर चीज समाचार में लिखा है क्या तू पिपर में पढ़का सुना रही है वो सब तो ठीक है मेरा टीफिन तयार किया है कि नहीं किया है वो मैंने सुब तुम 2400 घंटे गहने में सस धजगर पेपर में घुशी रहती हो किसी दिन यह भी लिख करके आएगा पीवी की गैर जमेदाराना बरताव से तंगा कर एक दिमेदार पती ने अपनी जान देदी यह दिन हेडलाइन में आएगा हां लेफ साइड में तुम्हारा फोटो होग मेरा फोटो होगा एक दिन लोग उसे पढ़ेंगे दूसरे दिन लोग भूल जाएंगे कि पेपर में क्या लिखा हुआ था मुझे बैसे भी देर हो रही है मैं चलता हूँ हाँ हाँ बहुत देर होगी थी अब क्या करें नहीं किसने बाहर निकलते ही लड़कियों के दर्शन हो गए वारे वाँ आज तो मेरी चांदी चांदी हो गई शबाज शबाज अरे लेट हो रहा हूं चलता हूँ अरे बाबरे अभी तक शौप नहीं खुली है फिर अपना धंदा आगे कहां से बढ़ेगा किसी भी वरकर को टाइम की जरा भी कदर नहीं है क्यों वे इतना लेट क्यों रात को लाश्टो सिनेमा देखने कर ता सर इसलिए लिए लेट तुझे धुमा कर तुझ लाश्टो स अरे वह सारी दुकाने खुले या ना खुले कोई बात नहीं है लेकिन यह जो है इमर्जेंसी दुकान है सला एक दिन मैं लेट आ गया तो तो मुझसे भी लेट हो करके आएगा खड़े करें मुझ क्या देख रहा जलदी कर ठीक है सब देख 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 लिया तुन्हें दुकान के खुलते ही सारे इलाकिये की रावनक बदल गई वह किसलिए पता है ना नंबर वन विस्की सिर्फ हमारे यहां मिलती है समझगे लेकिन अभी तक और तो नहीं आ है सर तो क्या आप तो अपने जेव से पैसे निकाल कर ओडर देने वाला है 400 रूपे की बॉटर आती है तेरी अगात है क्या चल अपना काम कर आज के दिन लगता है मालिक अपने घर से चड़ा कर आया है जब तक मेरी शौप में नहीं होती जब तक मैंने चलाता कि इतना बड़ा करोड़ पति क्यों ना हो इस अंदर तफन कर देता हुए गुरू क्या है यह गुरू क्या हुआ मैं बोतल खरीदने आया था आपने दुकान बन कर दिया मून खराब हो गया तेरे जैसे कितने ही चेले को पहले मूर्क बना कर छोड़ चुका हूँ एक मिनट बात सुन पहले यह बता तुझे सबसे पहले पहले ना किसने सिखा रहे ने मेरे गुरू ने और आज तुझे जब बॉटल नहीं मिल रही है तो तेरा मू जुक गया नहीं छोड़ू इसलिए चल्शन्रबं कर आज कर मैंने वोनी भी कि तो मेरे खादन पे लानस है हाई हाई आ गुद पानिंग मैम वुद मॉनिंग चल से प्रॉब्लम आ गई है आज शाम को अनात पच्चों के लिए एक प्रोग्राम अरेंज किया था ना हाँ उस प्रोग्राम में गाने वाली लड़की अचानक बीमार पड़ गई है वैसे हमने दूसरा सिंगर अरेंज करने के कोशिश की लेकिन लास्ट मोमेंट पर वो भी मु हो जाएगा इंदू ऐसा नहीं होगा मैम आपने उसकी आवाज नहीं सुनी है एक बार उसकी आवाज सुन लेंगी ना तो मेरा डिसिजन सही लगेगा ओके इंदू अगर तुम्ही इतना कॉंफिडेंस है तो उसे से हम गवाते हैं वह दिखने में कैसा है अरे ऐसे मेरे उस अरे यार बालू हम लोग जिंदिक बार इसी तरह से केबल का कनेक्शन देते हो कब तक जिएंगे यार अपनी रेंज में कुछ आ गई तो बदल लेंगे तो चाहे ये टीवी हो मेरा नाम आता है जाहां सू चैनल तुमने देखा है क्या चैनल ओपन करते ही तेरा नाम घआ यार तू उल्कान ऊकिने तू रबटा ना सबस्क्राइब तो एससे बडिया विला तो आएगा क्या अब मैं बुलाता हूं तू देखते रहे माधूरी माधुरी दीदी टेरा देवर दीवान आयाँ मैं आप क्यों बुलाया अ सब मैंने तुझे काम बुला थाह वो छ यार यह क्या एक्टिंग कर रहा है एक्टिंग नहीं कर रहा है महसूस कर रहा है औरत और मैत के बीच वाले होते हैं खुद को महसूस करने में डूबे रहते हैं यह लोग होते ही वैसे हैं शीशे के सामने बैट कर खुद को टीवी प्रोग्राम का करेक्टर समझ कर लगा कर मर्द होने के बाबजूत औरतों की आक्टिंग करते हैं अरे ये बात तु जानता है कि नहीं जानता बालू ना जाने आज सुबार किसका मुझ देखर करके उठा था सनी सनी एक एक आदमी तीन चार चार बनकर दीख रहे हैं सनी का है जड़ा बता तो यहां पर नहीं कॉंट्रेक्टर बना लिया है क्या आने दे उसको मैं देखता हूं फिर यहां कर ऐसे बड़ बड़ कर रहा है जैसे हम लोगों को फैक्ट्री का कॉंट्रेक्ट दिया हो यह बात नहीं है यां तो वो किज़र है तुझे चाय नाश्ता चाहिए ना हाँ मिल जाएगा चल उदर से थोड़ा हाथ लगा ठीक है अरे कुट्टा है यार यह तो अपना ही कुट्टा है जिमी सर थोड़ा आप साइड हो जाईए अगर तुझे इतनी तकलीफ हो रही है तो तुहीं बाजू में उठाके रख दे खटिया समेथ यह तो अपना बाजू उठाकर मेरे सर पर लाद गया उए सेलस्वा चल इजारा उठाई इसको अरे तुझे एकल है क्या इसको कहीं और ले जाकर नहीं रख सकता अरे यार करम फुट गए ओ सुवक्कड चल उठाई से रात बार कहां मरने गिया था क्या मालूम अरे यह क्या रहे है नमस्ते भाई गुरू नमस्ते क्या है क्या है क्यों बेर नहीं पहचाना निककर वाला भाई को तुमने सलाम नहीं किया मसल दूंगा गल्ती हो गए भाई दोबारा ऐसा नहीं होगा पहली गल्ती इसलिए माप कर रहा हूं जाता हूं निककर बाला भाई इस तरफ आ रहा है जब तक वो पैसा नहीं दे उसे मटन नहीं देना भाईया ओई शेरिया का गुंड़ा है जानते हो फिर भी पंगा क्यों ले रहे हो कुछ दे कर जान छुड़ा लूना ए चुप रहे कियो वैर अबी तक तो सब कुछ ठीक था चलेगा ही अपने आजबी सच्छा किलो मटन भिजवाएँ पहले का पैसा चुकाओ क्या पैसा लाओ क्यों किससे तू पैसा मांग रहा जानता है ये निकर वाले भाई से तू पैसा मांग रहा है तो मुससे बड़ा गुंड़ा है मेरे पास गाड़ी या बाइक निए इसले तु मेरा मयाख पुड़ा रहा क्या यह सुन मेरे पुराने यार लोग सब जेल से चुट कर आए हैं एक 6 किलो का फर्स ट्राट किमा बना कर साथ पूरी जांका बोटी बना कर भिजवा दे तुझा आप क्यों नहीं दे रहा है यही म निक रवाले भाई से पैसा लेकर तुम अनधे कर सकता हूं मैं पैदा होते इंसानों की बोठी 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 काटता रहा हूं निस पर तूने चापर उठाया सिर्फ उठाया नहीं काट भी दूँगा पुछ बटन तो ले लिया कोष्टेप बिलिये की ता जगड ते रहो मैदम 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 लीज बुछ पर रिक जया करदो तुम लग रोज मुझे इतर दर्शन दिया करो मैं तुम्हें केबल कनेक्शन प्री में दे दूँगा अगर तुने उससे देखा नहीं तो पैचाने की कैसे हम किसी से भी पूछ लेंगे मैम चीक है कि अगर अगर नहीं चल सकता क्या तुने देखा क्या खुद अंदर जैसा चलाता है और मुझे कहता है चल जा जा यह प्लीज हमें किसी का पता पूछना है मुझे 86 रुपीज चाहिए वो तो मिल जाएगा रात में यहां पर एक लड़का गाना गाता था आप उसे जानते हैं कहां सणी ओ उसका नाम सणी है उससे तुम्हें क्या काम मेरा नाम इंद्रा है पास कई कॉलेज में पढ़ाई करती हूं हमने अनाथ बच्चों की मदद के लिए प्रोग्राम अरेंज किया है उस फंक्षन में उसी लड़के से गाना गवाना है इस वक्त वो कहां मिलेगा वो मुझे नहीं पता वो नालाइक के उलाद का होगा उसे पता होगा मेरे सामने आने तो उसकी टांग तोड़कर उसके हाथ में पगना दूँगा अरे तुम यहीं खड़े ओभी एक बार मिल जाएगा तो बाह दालूंगा अगर आपको एड्रस पता है तो बताईए नहीं तो अनाप्शना बाते मत करिये मेरी मर्जी मैं उसकी करने की तमीज भी निसे आपकी ओपिनिन क्या है मैडम वाइट एंड वाइट पहने वाला सब शरीफ होता है इसका कोई सबूत देना होगा आपको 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 मुझे मेरे हग का एटीश रुपीज नहीं दिया और भरे बाजार मुझे इंसल भी कर दिया आप जल्दी से यहां से जाईए आगे ट्रैफिक जाम है मैंने सोचा था आज करेक टाइम आफिस पहुंचूंगा है कौन है जो रोट पर टेढ़ा खट के डाल कर सोया है आखिर कौन है यह से तो ऐसे ही परे चानू इसकी तो लगता है राद को कोई इसका मडर करके इसे ख पर चापर है देखो भाई चापर में खोन भी लगा है अरे लगता है इस इलाके में खतानाग भाई लोग रहते हैं यहां पंगा नहीं चाहिए उसको वहीं पढ़े रहने दो मुझे नहीं जाना है अरे आगे तो बढ़ो एक्स्क्यूज मी यहां पर इतनी भीड क्यों है कोई गुंडा सड़क पर खटे डालका सो रहा है उसके बाजू में खून से लटपस एक चापर भी पड़ा है यह क्या है मैम कोई गुंडा यहां पर आकर आराम से सो रहा है और पबलिक खड़े उकर तमाशा देख रही है इंडू हमें इससे क्या लेना देना है तुम चुप रहो मैं बिल्कुल चुप नहीं है नवाली मैम यह रोड किसी का बेडरूम नहीं है मैं अभी जाकर उससे अब बताती हूं एए हिंदू हिंदू रूको वो लप्रे में फाज जायेगे उसको रूको अब चलो हिंदू हमें लप्रे में फासना है चलो यहां से चलो इंदू चलो रहने दो उसे इतने सारे लोग यहां पर खड़ें कोई कुछ बोली ही निया तो चल रही है किया यहां पर उससे सबक नहीं सेखा सकते किया कि क्या बात है यहां मेला कैसा लगा हुएं यहां मेला नहीं लगा है अब इस सड़क पर खटियाढल कर सो रहे हैं मैं यहां किसा आ गया रास्कल कहींगा अकल नहीं क्या तुम्हें कि क्या बात है मैडम तुम पर भड़ा क्यों रही है समय है गुरू समझ गया चल चल अपना काम कर यह चापर यहां पर कैसे आ गया है अटो तुम गाड़े निकाया मैडम आप एठीये चलो आओ ना इंदी दर जाओ कि माने कि मरने से पहले वह अपनी जान बचाने के लिए अल्ब तारपता रहा बचा रहा पता है क्यों एक सीनियर शराबी हो कियों तुम जैसे शराबियों की जान बचाने के मैंने इतना बड़ा कदम इसलिए उठाया क्योंकि हमारे देश के शराबियों कोई यूनिटी तर्वाजा कुलो कौन है उधर मेरे दोस्तों आज के दिन से मैं तुम्हारा यूनिए लीडर हूँ चाहे वो मेरा कोई लेबर हो चाहे वो मेरा मालिक ही क्यों नहों कोटेश्वर राव जो कहता है वैसा ही आप सब लोग करेंगे समाज गयना चलाओ अरे अरे अब चुटकुले सुराना छोड़ो अंदर कौन बंध है शटर उठाके दिखाओ गुरू चौनिक नहीं मिलता यहां पर इसलिए तो यूनियम बनाने की मेनत कर रहा हूं मैं कौन है जो मेरी परमीशक की मेरा शटर खोड़ रहा है हलो सन्नी सहाब नमस्ते जी तो बताईये जनाब अब तक कहा था आप क्यों और यहां कोई सहारा नहीं है यह सोचकर तुछ पर तरस खाकर केबल टीवी का कनेक्शन लगाने का कॉन्ट्रेक्ट मैंने तुझे दिलाया लेकिन मेरे धंदे में तुने मुझे उल्टेमू पटक दिया अब तक तेरे पिछे कि तुमाकर नहीं खुला जाता इसके लिए स्पेशल टेक्नीक होता है टेक्नीक ला यह तुम्हारे लिए है तो मेरे लिए एक्स्क्यूज में क्वाटर जाते ही मैं सब कुछ भूलिया यह मस्तमज ले ना तुम मेरे केवल के पैसे लाव बाबो आई यह दर आया कॉम्रेट्स बहनी हो गई तुम लब भी शुरू हो जाओ मैंने कब कहा पैसे नहीं दूगा तुम शराब पीकर बेहुश होकर रोट पर पढ़े होगे तो कोई चुरा लेगा तुम्हारे पीछे लोग तुम्हारे बारे में क्या-क्या कहते हैं पता है इसलिए केबिल के पैसे कलेट करके अपने पास रखें चाची को देने के लिए यह क्या करें आप रोट पर बच्चों जैसे रूर रहे है चोटो तू मेरी फैमली के बारे में इतना ज़्यादा अच्छा सोलता है तो क्या हुआ चाचा तुमने क्या गलत किया ठीक नहीं किया होगा आज मैंने कंजान लड़की के सामने कौन सी लड़की इंद्रा नाम है उसका पास के कॉलेज में पढ़ती है अनात बच्चों की मदद के लिए वो लोग ये प्रोग्राम कर रहे हैं तू वहाँ पर गाये तुझे ढून रहे थे उन अनात बच्चों के प्रोग्राम में तू न जाये इसलिए मैंने उल्टा सीदा समझा कर यहां से वापस देज दिया स्टेश पर एक बार गाना गाने के मौके के लिए कब से इन्थजार कर रहा हूं पता है आज हाथ में आया हुआ मौका तुमने मिस करवा दिया चाचा कम सी कम उस लड़की का एड्रेस तो लिया होता अब ये बात मुझे क्या पता था हाथ आई रोटी मूह तक नहीं पहु सत्तम शिवं सुनरम मौम अंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढून ये नजर तन मन मैं हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पे जा मैं वारी दू है जुन्दू दू है सुबू तेरा रूप देखना सजना हम जाए सत्तम शिवं सुनरम मौम अंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है कर दो ही तू है लव ही बंदगी है लव ही जुझाओी है कदमों में है तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्पों से महके मेरी सांसे नस नस में मेरे मिसरी सी है घुली कोई ऐसे तरे मीथी है बोली तो है सुकू मेरे समन का अब कर ले तू यकी तेरे बिना मैं जीना सकू तो है मेरी जिन्दगी तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम शिवन सुन्दरम मौं मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन में हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पे जा मैं वारी तू है जुकू तू है सुकू तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम शिवन सुन्दरम मौं मंगलम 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 लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है अरे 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 क्या हुआ नरका लेडी स्टॉयलेट में जाग रहा है चलो अंदर चल कर बता देए चलो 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 सुनो वह देखो लड़क लेडी स्टॉयलेट में चलो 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 लगया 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 रुकना यह अन्याय सच क्या रहा हूं केबल कलेक्शन लगाने के लिए उस बेवड़क को हमारे पीछे लगाकर खुद लड़कियों के पीछे घूम रहा है अपना करेक्शन विट करने ऐसा नहीं चलेगा यह मैं भी जानता हूं चलो माचिस ला नहीं है नाय मिट कंशन रहा हूंile ही मध्स लगुदtek लोग करें इतनों में अत्मr मैंने तुमसे घुसा तुम्हे तुम्हें गुछा रहा है शुन चैप कर रासक्र नहीं मुद्शा पटकर पर नज़र डालते हो शरम ने आथी तुम्हें तेरे चेहरे में कुछ बदलाव सा नज़रा रहा है वो क्या है न सारी मर्दानी निशानिया हटा दी है सेवेन अ क्लॉक ब्लेट से शेव करके सारे जिसमें के बाल भी हटा दिये अब मैं कैसी दिख रही हूं यह तेरा लुक क मर्द लोग भी करवाते हैं क्या मालूम मुझे गांधी नगर जाना है आप लोग को पता है आड्रस तो बताओ ना मुझे आड्रस बता दे हमारे पास इतना टाइम नहीं है इस शेहर का चप्पा चप्पा का अड्रस जानने वाला एक ही आदम है वह देखो मुझे बात बताईए उसके गले में रुमाल बंदा हुआ है वह तो मुझे कोई भाई जैसा लग रहा है आप मिलवा दीजे ना मिलवा दूं हाँ ओ बाला भाई इस महाशे को यहां का एड्रेस चाहिए तुम बता दो ना यह वहां पहुंच जाएगा हो गया न हैंक्यों ने सबस्क्राइब लोग क्यां लाँ छ लाइए दीजिए अनमस्ते भाई मेरा नाम से पेंडेडब है नहें बहुद जाना कहा है गांदेनगर के गडियाल हाउस के भंगार गली में ताइम के लिए तूप नगर नियुक्त कर सही जगह पहुंचा दूँगा तुझे जाए रास्ता पता तो यह नहीं प्रिज फिप्टिन रुपीज में उसके साथ यह फीटा भी फ्रीमियम मिला है तेस्स बहु देख लुक्तर अजिए यहां से सीधा जाने को उसके करके जाने सामने एक रास्ता समझ गया वजया तो ठीक है उसके बाद पीछे आने पने गोड़ने का वहां सो पीछे-बीच्छे-पीच्छ आने का इस आए वही तो जगह है है यह सामने तुझे माओ धिक चाही है नहीं वह जहां पहले थे वहीं है तब उसने बनाया था मिनिस्टर बन गाए जी तुझे करना है प्रनाम करो गोविंदा गोविंदा ऐसे रहूंगा जी अब देख लेफ लेफ से राइट में आगया जी फिर अब गली में मुड़ जा तू यहां पहुंच गया जी यह बंदा यह ब सामने है तुम्हें तुम्हें जीना है यहां तक proclaim to इस एड्रेस के लिया का तू टैक्सी में घुमा होता था चारसो चालीस रुप्य होते हैं मैं सिर्फ एक सो रुप्य मांग रहा हूं तो नहीं कर दो एक तूझे नहीं मिलता तूझे नहीं तो सस्थे महीं अपनी जागा पूंच गया यह मैं था जो तुझा जब आपने पूंच लिए ने कर वाले देख लिया ना मेरा कमाल आगा नम यह मस्तान यली तयार कर एक किलो की मा आ रहा हुआ है हाँ कि विनायक जी मेरे फ्लावर गार्डन में रहेंगे क्या कि अगर कि अगर श्टेश पर एक बार गाने का मौका मिल तुम्हें गायक बन सकता हूं इसलिए इस बाग का यह फूल आज में तुम्हें अर्पित करता हूं पता है आज मैंने तुम्हें इस फुलवारी में लाकर क्यों बिठाया है इन फूलों को देखो एक एक फूल लड़कियों की तरह खूबसूरत है मैं यहां जब भी आता हूँ यहां की हर कली मुझे बड़े प्यार से देती है यह बाग प्यार की निशानी है जो मुझे मेरी माने भीजे हैं इस बगीचे में जब तक बहार है, तब तक मैं समझूँगा मेरी मा बहुत खुश है, तब ही तो ये फूल में तोड़ना नहीं चाहता है, इसलिए ये फूल तोड़ने की बजाए मैंने ये सारा का सारा बगीचा तुमारे चाड़ों में रख दिया है, जिससे मुझे फूल समय दुख भी न हो, और आप यहां पर रहे कर खुश भी रहे, ओके, ची, स्मोक मत करो यार, तो फिर मैं क्या करूँ बता, ये, नमस्ते कर, नमस्ते सर, क्या बात है, कौन हो तुम, मैं श्याम, मुझे आपसे थोड़ा काम है, केबल कनेक्शन लगाना है क्या, नहीं सर, ल मुझे शरम आ रही है, अरे ओ, बीच वाले, लगता है, सिटी कबल के स्पॉंसर आया है, तू थोड़ी देर कंट्रोल मेरा, मुझे इन से बात करने दे, बोलिए भाई, आपका कनेक्शन कहा लगाना है, वो क्या है न भाई, पास वाले कॉलेज के अनीता नाम की लड़की स अरे कूल डाउन बाबा, वैसे हमारा असल काम क्या है, समाह सेवा करना ही ना, जूते चपल खाते रहो और मजे करते रहो, क्या बला रहे तू, मैंने समझाया ना, तेरी वज़ा से मैं चूप हूँ, चल कहीं और चलते हैं, चल बेरा, चल बेरा, चल बेर, क्या है लाट के प्रोग्राम में तुमने बहुत अच्छा गाना गाया यार, इंदू एक बात कहूं, तो इतना अच्छा गाती हमने तो पता ही नहीं था, सिर्फ एक की दिल में तुम कॉलेज के स्टार बन गई हो, हर किसी के जुबां पर सिर्फ तुमारा ही नाम है, इस तारीफ क पर देखो प्रॉब्लम को मैं कैसे सिंपल तरीके से सॉल्व करता हूं, इस तरह का दिमाग पाने वाला दुनिया में तुई है बस मान गया, और नहीं तो क्या, एए, उदर देखना, वांचेट अनिता, थर्ट बीएस्टी, शाम, एए अनिता, उदर तो देख, तेरे लवन ने तेरे लिए बुलावा भेजा है, तुझे देखने के लिए तरस रहा होगा, इसलिए बुलावा भेजा है, अरे इंदू, ये तो पागल दिवाना लगता है, तो जल्दी जा मिल उस से, इंदू, एक मिनिट, ओके, ये इतना खतरनाक आइडिया इस्तेमाल करेगा, मुझे पता ही नहीं था, प्यार, प्यार, प्यार करते रहने से कुछ नहीं होता है, उसको सक्सेस करने के लिए आइडिया लगाना चाहिए, क्या आप सही कहने हैं बॉस, क्या वो आएगी, आपको यकीन है, वो इससे पढ़ लेगी, तो जरूर आएगी, नहीं आई तो, नहीं आई तो तुम उस तरफ से जाकर उससे मिलने के लिए तयार रहना, ये शांप, ये कौन सा तरीका है बुलाने का, अनिता, संगीता टॉकिस में नई फिल्म लगी है, मैंने सेकंड शो के दो टिकेट लिए हैं, जल्दी आजा, मैं यहां से छलांग नहीं लगा सकती, अरे, इसकी क्या जरूरत है तुझे, मैंने ब्लैक से टिकेट लिए हैं, तुम्हें फिल्म देखने में इतनी जल्बास ही क्यों है, मैं पढ़ाई छोड़का नहीं आ सकती, अरे, चीके, चीके, तुम ठीटे के बाहर वेट करो, मैं मैं इसकी हेल्प की, यह पैसे दिखा कर मुझे दलाल साबित कर रहा है, तेरी वज़ा से मैंने ये काम किया है, तेरी तो, बातो, पोस्त नहीं ना गया, सन्नी को उसकी माने मनी ओडर वेजाओगा, मेरा तो आज मिल जाएगा, तेरा कितना बाकी है, मेरा तो छोड़ तेरा ये लो तुमारे प्रासे चलती है नोट से रेल गाडी इंग जिन से चलती है दुन ले जिन्दगी की ये गाडी चलती है नोट से खरा खरा है ये नोट हाथ में, हागिन ले तू हरा हरा है ये नोट हाथ में, हागिन ले तू अर बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अर बोलो मेरे भाई हर बात किजै लेल गाड़ी इंग जिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से दॉलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू दॉलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू दॉलत हो तेरे पास तो परिया भी पट जाए गुरू पैसे है तो हर फल तेरी चलती पैसे है तो दुनिया तेरी सुनती पास तेरे गाड़ी हो तो फिर वो लड़की पटी पास तेरे साइकल हो तो फिर वो लड़की पटी पास तेरे गाड़ी हो तो फिर वो लड़की पटी रेल गाड़ी जिन से चलती है सुनले जिन्दगी की एक गाड़ी चलती है नोट से एर माब ए… मेचलू प्यूँड़ी तेरे बाता तो छूँड़ी दोलर ले लो बेस दन रूबी लेना, सब कुछ देखे कर लो खाना पीना बास तेरे पैसे हो तो नखरे ये सब सहती, हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती हो बास तेरे पैसे हो तो नखरे ये सब सहती, हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती रेल काड़ी इंग जिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से हरा हरा है ये नोट हाथ में हाँ गिन ले तू हरा हरा है ये नोट हाथ में हाँ गिन ले तू अर बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अर बोलो मेरे भाई हर बात किजै क्यों भाई सनी सबका सेटलमेंट हो गया क्या वैसे लगभग तो सब सेटल हो गया है ये ले तेरी चाहे और जीमी के लिए दूर ओके ये जीमी ये ले दूर पी ये बहुत बढ़ा रहा है कि सबका करणे तो ने चुकादिया है कोफिसे मञग रहा रहा है कि यह Japanese ऌरत मेरे पीने से इसे यह नहीं पासेघ़ हो करना हो इसका क्या मतलब है रैसे ये पश्टल डेपास्यूर से भी कमीशन लेते हैं और तरी माुस्स भी में लेते हैं उतना भी अगर बच गया तो चार दिन की नहीं तो दो दिन की रोणी तो चल सकती है ना उसके बजाए दो दिन वहां पर जाकर तू नसे मिल के Zap में दो सकता है तुमने ये तो सोच लिया कि कमिशन कितना कड़ता है पर मा के दिल में मेरे लिए कितना प्यार है ये कभी सोचा है वोसल डिपार्ट्मेंट वाले को तेरी मा के प्यार से क्या लेना देना है रहे देखो जाचा मेरी मा के सिवा मेरा कोई नहीं है और मेरी मा का मेरे कोई नहीं है पिता जी बच्पन में स्वर्ग सिधार गए और पालन पूशन मेरी माने ही किया अपनी मां को सुख देने के लिए ही मैं आज यहां पर हूँ यही छोटा सा मेरा सपना है अगर मेरी माने महनत नहीं कि होती तो आज मुझे महनत करनी परती मैं नौकरे नहीं करता इसलिए मा मुझे खर्चे के लिए पैसे बेजती है कल मैं पैसे कमाऊंगो है तो मां खुश हो जाएगी चलो ठीक है चोटु तुम मां बैटी के खुशी इसी में है कि वो रोज तुन्हें मनी आडर बैशते रहे इसमें मुझे क्या लेन देना I want 86 rupees that's all मेरे सवा दुनिया सथ्यम्षिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही पंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तन्मन हम हारे बस दान सुन्दगी है सुन्दगी है तुम्हारा नाम सन्नी तो नहीं इतनी खुजूरत लड़की मुझे दुबारा जिन्दगी में नहीं मिल सकती ये चांस मुझे मिस नहीं करना चाहिए येस सर बताईए ना आरे यू सन्नी ओफकोर्स वैसे तो मुझे सन्नी बाबू छोटे सरकार इन सब नामों से बुलाते हैं कुछ देर पहले ट्राइल रूम में आप ही गाना घा रहे थे ना गाना अपने सुना था क्या सुना था अच्छा लगा अच्छा लगा होगा तो उस गाने को गाने वाला मैं हूँ मुझे वो गाना बहुत पसंद है सन्नी जी फिर से एक बार वो गाना गुन-गुनाई है यहां गाहूं क्या? प्लीज? एक्स्क्यूज मी रूप तेरा मस्ताना प्यार मेरा जीवाना भूल कोई मुझसे न हो जाए निंकचक हाई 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 लवली बेपी इडियट हाई कृष्ण तुम यहां कैसे? कितना दिन हो गए बेडू? तेरे को देखे हुए हाँ ठीक है इस नॉंसन्स वेलुकानाम है कृष्णा जैसे नीच हरकते है तो ऐसा देखता भी है चल बेडू, चाएपी के बात करते है नहीं यार, मैं तुला जल्दी में हूँ बस में सो जाएगी बस में सो जाएगी? या बस में जाने वाली पोटी में सो जाएगी ए कृष्णा, एकदम पटाका है रह बिल्कुल हॉट केक मजा ले ले ए क्या यार सुधरानी अभी, आज भी तेरी वही मेंटिलिटी है अरे उसका विना लाइफ में क्या मजा रहे हाई चिकनी ओके, निकाल निकाल ए तेरी शादी फिक्स हो गई उन्हें बताये क्यों नहीं? वैसे सोचा था कि वेडिंग कार्ट छपने के बाद ही बताऊंगी यह क्या बात हुई? कम से कम मुझे तो बता सकती थी न अरे तेरे बगैर शादी हो सकती है क्या? सबसे पहला कार्ट तुझे ही बेंगी इंदू, एक छोटी से रिक्वेस्ट है क्या? हमारे marriage reception में तुझे गाना गाना पड़ेगा मैं? हाँ उस दिन अनात बच्चों के प्रोग्राम में नहीं गाया था तुने जहाने दे उस दिन प्रोग्राम में गाना गाने वाले भीमार पड़ गए थी पिर सनी को ढूंड़ा और वो भी नहीं मिला इसलिए मजबूरीयों मैंने गाया वो मेरे गाने के इतने इज़ब करते है आज मैं उसे बता देता हूँ कि महीं सननी हूँ वो सां मैं नहीं जानती है। जो तुझे गाना ही पड़ेगा मुझे भख्षते मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी तुझे गाना ही पड़ेगा एक काम करते है यार वो सन्नी को कहीं से ढून कर निकालते हैं तेरी शादी के रेसेप्शन में उससे गवाते हैं डूंट परी अच्छा अगर वो सन्ने नहीं मिला तो तुम गाओगी ना चलो ठीक है इडियाट तेरी इतनी हिम्मत के मेरे साथ बत्तमीजी करें मैंने मैं अच्छी तरह जानती हूं तुझे तुम अपने आपको समझते क्या हो हां किसी के साथ भी कुछ भी कर लोगे यह तो बता मैंने किया क्या तुमने सब के सामने से छड़ा है आमने नहीं देखा है क्या करतार एक स्ट्रोंग सूपर डस्ट चाहे मुझे कड़क मलाई मारके खाली दूद की सुनो मुझे असली दूद की कॉफी चाहिए थोड़ा सा भी पानी मत मिलाना अच्छी नहीं लगती जिसको जो भी चाहिए यहां पर सब कुछ मिलेगा लेकिन पहले रोकडा निकालो अका नीचे नहीं आ रहा है पैसा दोगे पलाई मारके भी दूँगा कॉफी भी दूँगा रोकडा देकर चाय पीनी होगी तो तेरा ही होटल है क्या इससे तो अच्छा है हम लोग कामत होटल में जाकर चाय पिएंगे क्यों रहे आया वावावावावाव उधार पीनी के लिए मेरा होटल रोकडा देकर पीने के लिए कामत होटल कैसे लोग है यार ररे हम यह बहुत धिद्द्धी हैं ऐसे नहीं देगा सनी को बलाते हैं काम हो जाएगा। सब्सक्राइब करने लगता है एक दिल वाला ही उससे समझ सकता है एक दिल वाला ही जानता है कि एक दूसरे दिल वाले के दिल पर क्या भीत रहा है अरे हमको पागल कर देगा यार अरे मेरी बाद सुनो हम तुमारे सामने हाथ जोलते हैं दो स्ट्रॉंगती दे दो और हमें बचा लो प्लीज जिसके सीने में दिल नहों जानवर से भी बत्तर होता है च्छी क्या अरे है है क्यार प्लीक देल साजने मतला है अरे है यह कल्सक्राइब तेरी कवीमी में चपिए अदेख्ट्रों कुक्तू तेरी गटाओं में तुम्हें देखा है सपनों में तुम्हें पाया है इन्दू हम सब के तरफ से तुम्हारे इस खुशी के मौके पर एक जोर दर पाची करेंगे हम लग सम्मल कर पाची आएए जाए पाची करेंगे पाची हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं नजर से दिल में तुम उत्रों, कभी तो धड़कने ये सुन्दों ओ प्रिया, ओ प्रिया हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं रोज सपने आए तेरे सनम आके मिल जाए आके बरसे मन ये तरसे दिल को न तड़पा तेरी बाते लगे तुछ को देवनगी मैं न जानू सनम क्या है ये अश्की ओ प्रिया, ओ प्रिया हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं चाहत भरी नजरे नहीं दिल बल का कर्वन तुम ही कहो मेरे सुनम कैसा ये बंदन तेरी चाहत से है ये मेरी जिंदगी मेरी सांसों में हर पल तु है पसी ओ प्रिया, ओ प्रिया हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं नजर से धिल में तुम मुत्रों, कभी तो धड़कने ये सुनलो ओ प्रिया, ओ प्रिया, ओ प्रिया, ओ प्रिया, ओ प्रिया you yeah sorry मैं उसे देखने की कोशिश कर रही थी okay वावाँ वाँ क्या गाना गाया है भाई बागवान ने तुम्हें शुरों का अम्रित दिया है यह पंडित तुम्हें स्पशल चाह पेश कर रहा है पीयो पेशल्चाह deze नहीं उम लोगों को सुलेमानी सुलेमानी विदाओट सुगर विदाओट मिल्क अरे हमें वह ही दे दो लेकिन चल्दी दे दो तुम लोगा लिटर कौन है माधुरी यह निकि मैं और कौन बहुत चर्वी चर्गी है इस जब से बता दो तुम लोगे लिटर कौन है अपने आपको तिसमार खास मस्ता है कौन जो मेरी बहन से प्यार करता है उसका नाम पता बता मुझे नहीं बताएंगे तो क्या कर लोगे चाहे की हंडी को बाहर फेक दोगे सारे समोसों को बाहर फेक कर दोगे तो अगर एक बात की अउलाद है तो इस होटल का सत्यानाश कर दे तुम चुपरा हो ना तुम है डरने की कोई जुर्वत नि मैं हूना हम साथ साथ हैं देखो ठागुर साब इस होटल का मालिक मैं हूँ इस गुरुप से मुझे कोई लेना देना नहीं है करतार लीडर मैं ही हूँ देखिये आपकी लड़की उस लड़के से प्यार करती है दोनों शादी करना चाहते हैं अगर आपने शादी से इंकार किया तो आपकी लड़की जान भी दे सकती है दो प्रेम करने वालों को जुदा करने से कुछ नहीं होगा उनकी शादी करा दीजिए इसमें बुरा क्या है वो मेरी लड़की है मैं सोचूँगा मेरी मर्जी के खिलाफ अगर वो शादी करेगी तो मैं उसे जिंदा गार दूँगा वो किदर है भे ठाकुर साब मेरा कहना मान लिजिए उनकी शादी करा दीजिए दो दिलों को तोड़ना पाप होता है वो लड लर्की की मर्जी से उसकी पसंद के लड़के से उसकी शादी करवा के उससे जिन्दीगी देना चाहता है और तुम उसके खिलाब जाकर उसे जिन्दणा बनाना चाहते हो कैसे इंसान हो तुम लोग कि कि आ बे शाले तु कौन ए यह सेर्य का दादा है क्या हाँ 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 क्या बे पर अब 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 हुआ हें अब अब कर अब हुआ है कर दो तो तो हुआ है झाल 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 आप बोल है जिस किसी ने भी मेरे पर हाथ उठाने के कोशिश की है उसे हमेशा के लिए गाउ छोने के लिए मजबूर करती है मैंने आउट आउट अबे निकर है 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 सारे गाउ में अकेला मैं ही हूँ मेरे निकर को हाथ लगाने वाला कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ है अपनी नेकर निकाल कर दे मुझे मेरा पसीना पोचना आ आया बड़ा निकर वाला भाई निकर वाला निकर वाला निकर वाला हुआ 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 हमें उनजे है ए constituे जाल侈 है? चिक लगर कहता है हज़। एिए है कि रासकल करनीपा गुरू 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 क्या बात है आज अपना चेहरा चुपा के जा रहे हो सारी मैं नहीं हूं कोई मुझे आवास ददो आज के दिन नहीं पीने का फैसला किया मैंने रहने दो गुरू ना मैं इसे मान सकता हूं ना इसे छोड़ सकता हूं पेट भरा कोई बात नहीं है तुम अपने आपको सुधानना चाहते हो तो मुझे क्या तकलीफ है गुरू यह बोटल खुल नहीं रही है तुम धक्कन खोलने में एक्सपर्ट हो ना जरा इसे खोल दोना गुरू नहीं खोलूंगा भीम की तरह बलवान हो तुम क्या फरक पड़ता है ज़रा खोल से दोना गुरू क्यों रहे तुमेरी अगनी परिक्षा ले रहा है अभे बोटल के धकन क्यों वे यह बोटल का डखन स्लिप हो गया है क्या हां तो फिर इसे एस तरह से पखना चाहिए नीची से दो प्टके ऊपा से दो जटके उसके पड़ फिर इसको यूनियन वाले हैपी दे मनाएंगे आज मैं नहीं पी रहा हूं तो किसी और करना सक्यों खराप करा तो लड़ी बेब को यार कोई बात नहीं मैं अकेला ही पीऊंगा यार मा बच्पन में तु जो गाना गाती थी वो मैं आज भी नहीं भूलो मैं एक अच्छा गानक बनूँ इसके लिए वही गाना सहा रहा है वही गाना जहां गाया तो एक लड़की ने उसे बहुत सरहा और अपने सरा आखों पर रखा उसका नाम है इंद्रा लेकिन उसे नहीं प हैचान होगी तब तक लगता है बहुत देर हो जाएगी खैट जो होगा देखा जाएगा तुमने जो पैसे भेजे हैं वो मुझे मिल गए तुम अपनी सिहत का ख्याल अपना तुम्हारे जवाब के इंतिजार में है तुम्हारा बेटा सनी क्या सनी मनी ऑअडर है क्या मनी ऑडर आता आया तुम्हे वक्षिश देते हो भेज रहे हो तो मुझे नहीं दोगे क्या क्यों नहीं दोंगा पैसा ही चाहिए नँवेते से जो जो और ये अिरे तच वो मैं पोस्ट कर देता हूँ तुम मनी अउडर कर दो ओके झाल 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 यह सही है यह देखो रमा मेम कहा है नमस्ति मैम आओ इंदू मैं तुमारी रहा देख रही थी लेकिन मेरी रहा क्यों तुम्रेट्स करने के लिए नहीं समझी क्या इस साल भी कॉलेज में तुम ही फर्स्ट आई हो थैंक्यू मैम तुम इसी तरह मेहनत करती रहोगी तो फाइनल एक्जाम है युनिवर्सिटी में भी फर्स्ट आओगी अब आगी क्या करोगी डॉक्टर बनना चाहती हो नहीं मैम उचे यहीं आई-एस की पढ़ाई करके कलेक्टर बनना है ठीक है उसके लिए तुम्हें जो भी गिताबी चाहिए तो तुम उससे आकर ले लेना थैंक यू मैम लेकिन इसके लिए और क्या करना पड़ेगा मैं वह मैं तुम्हें बाद में बताओंगा करें कि उसके बाद क्या हुआ आप इंदू से मिले क्या तो यह बत आपने इंदू को क्यों नहीं बताई इसके बाद आप इंदू को कहां मिले थे सर कि तो अजय दो अजया आपने आपने इंदू को कहां मिले इंदू कर्णे इंदू से मिले थे से अजया थे सकते इंदू. दिवा, आज बहुत दिनों के बाद मैं इंद्रा को देख रहा हूँ, जब भी उसे बताने जाता हूँ, कि मैं ही सनी हूँ, तभी कुछ न कुछ अन्होनी घटना घट जाती है, ऐसा कुछ करो कि आज कोई अन्होनी घटना नहोँ, हाँ? एक्स्कुज में? कहिए? If you don't mind, क्या आप मेरी थोड़ी सी मदब करेंगे? कहिए, मैं जरूर करूँगा. मुझे जरा सड़क पार करा दो, मुझे दिखाई नहीं देता, इसलिए कह रही हूँ. मतलब तुम्हे दिखाई नहीं देता? जी हाँ. मेरे साथ मजाग तो नहीं कर रही हूँ? मजाग नहीं कर रही हूँ. मैं सच कह रही हूँ. I'm blind. कहीं जूट तो नहीं बोले हूँ? कैसी बाते कर रहे हाँ? जिसकी आखें ना हो, वो जूट क्यों बोलेगा? कॉलिज के लेब में किसी गुंडे की वज़े से एसेट की बोटल फटने से एड़ी आखें चली गए. नो! नो! ऐसा नहीं हो सकता. ऐसा कैसे हो गया? ये नहीं होना चाहिए था. ऐसा नहीं होना चाहिए था. पर बीच रहते पर कहे चल रहा है? नहीं होने कहे रहा दाएका? सब्सक्राइब आपके अधिर्ट ने नर्स वह बताना जरूरी है क्या अबली गाड़ी से एक अक्सिदेंट हो गया था उस पेशेंट करूं कौन साइब यह जरूरी था अधिया पूरी की पूरी बाटल टुकड़ों में विख्र पड़ी है तेरी टुकड़े किसने किया है सनी तरी सर मैं घ्रूद कमरे में या रूम नहीं बदला आदमी बदल गया है तुम चिंता मत करो सनी को कुछ नहीं हुआ तुम्हें कैसे मालों जिस गारी से सनी के इतना बड़ा एक्सिडेंट होने के बाद भी तो फुल बॉटल की तरह खड़ा हुआ है और जिसने एक्सिडेंट किया है वो तो एक क्वाटर में बदला पड़ा है वे भगवान इस कंफूजे ने तो मुझे पागल बना दिया है अब मुझे यहाद क्वाटर कॉन यह तो बच गया लेकिन इसके दोस्तों ने मुझे पकड़ लिया और मेरी यह हालत कर दी और मैं यहाँ पहुंच गया तूने भी मारा क्या ची मैं क्यों मारूंगा गले लगा कर मैंने तो पपी दी वो क्या है ने चाचा जी संदी के एक्सिडेंट होने के बाद संदी को उ यह होस्पीटल भी मेरा है संदी यह पीना सर पैर की बातों से मेरा तिवाग पग गया है 56 रुपीज निकाल चहां देखो भीख मांगता रहता है तुम्हें हाथ लगा लगा लेकिसे हाथ तुझे मुझे आप लोगों के साथ क्यारब नहीं खेलना है क्यों क्या हुआ तुझे खेलने के लिए और कोई खेल नहीं है क्या यह कोई खेल है और कोई खेल खेलेगा क्या खेलेगा तु मैं चुपती हूँ तुम लोग ढूड़ो हम लोग लोग का खेल खेलते हैं वह अच्छा रहेगा इतना अच्छा खेल छोड़कर तुम लोग यह खेल रहे हो अरे सन्झी तुझे और तेरे दोस्तों को यह आज कल आवारा समझ रही है यार मा जब मैं इंद्रा को यह पताने गया कि मैं ही उसका सन्झी हूँ तब मुझे इस बात का पता चला कि मेरे कारण उसकी आँखों की रोश्णी चली गई है इंदू को मेरे काने पर अभिमान था आज मेरी वज़े से उसकी जिन्दगी बरबाद हो गई है जाने अन जाने मैं ह जानी हो जैसे मैं उसकी बरबादी का जिम्मेदार हूँ और मैं इसकी सजा भगतने के लिए भी तैयार हूँ कि मैं चुपती हूँ चुप तेरी तौश्य का अज उस दिन तो डेड़ फिट का चाकू लेकर आये थे आज 90 फिट का तलवार लेकर आये रहे सन्झी कि मैं चुपती हुआ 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 है दो वेजिए लेकर कि बसुफ उस दिन मैं तुम्हें अपने गुंडू के साथ मारने आया था लेकिन आज उस दिन की गलती के लिए माधि मांगने आया हूं जब इंसान को अपनी गल्ती के लिए पशाताप होता है तो उसे माफी मांगने की क्या ज़रत है जारी पहले मेरे प्यार को स्विकार नहीं कर रहे थे आज आपी की वज़े से स्विकार किया बहुत जल्दी हमारी शादी होने वाली ऐसा आप हमारी शादी में आएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा बहुत अच्छा लगेगा मौका मिलेगा तो अपना बच्चा समझ का राशिरवाज भी देंगे ची शादी से पहले ऐसी बात नहीं करनी चाहिए शादी कर लो उसके बाद हम तुमारा साथ देंगे हाँ वही वही पूरा साथ देंगे इतना ही नहीं शादी के रिश्यप्चन के दिन सनी से गाना भेगावाएंगे मेरा ओर्केस्ट्रा थैंक्यू सर्थ उम्मीद करता हूं कि आप लोग जरूर आएंगे नमस्ते नमस्ते चल बेटा तुने देखाना मेरा मास्टर परिन शादी के दिन किस तरह मैंने तेरे गाने का प्रोग्राम फिक्स करा दिया मैं नहीं गाउंगा अभी तक तो तु गाने के लिए मोके की तलाश कर रहा था अब तुझे क्या हो गया मेरा मन ठीक आज तक जब भी तु गाना गया तेरा मन ठीक था क्या? आज जब गाने का अच्छा माओ का मिला तो तेरा मन ठीक नहीं है? देख यार, तुझे गाना होगा. उनकी शादी में हम लोग सब चलेंगे और तुझे गाना गाना होगा. समझा? थाइंक यूँ. भिटो जित मारें पांकः है अन्छिक तुप्र नाजी बाद के मतना है, जुकूट मैरुट ḥमूट्उ लगाङो वुचा जात्या थ्कूट मतनी भी तुप्रों के वह यूवर्य। अच्छा मतनुन्न थाट विगार्वा थी। बरातियों का सारा मूल्ट खराब हो रहा है और यह है कि चुपचाप खड़ा है इसे गाने के लिए बोलो ना आओ कि चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरी मंजिल के सांसे मेरे जीवन की प्रीत मेरी धड़कन की लम यह दिल के तुमसे मिलके मेरे सारे ढल गए हां मन में तुमसे मिलके दीव कितने सारे जल गए चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं हां आई मिलने है तू सजदा करूं ही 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 यू ही संग रहना उम्र भरत जाना सनम मेरी चाहत तुम हो तुमसे रह जहां तू ही मेरी दुनिया तू ही मेरा अर्मा सनम दिल की धडकन सुन लो लो ना इंतिहां रहत तुमसे मैंने पाई हां तुमसे मिलके आया जीहां मैंने तुमसे बाते मन की बोले सारी सुन ले चैन तुमसे मैंने दिल के पाई सारे सुन ले चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हां रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं कालिदास मैं हूँ कविता मेरी तुम हो सनम तुम बसालो दिल में सुन्दो तुम सजा तेरा मैं हूँ राजा दिल में मेरे रहना सनम मेरी राहत तुम हो मेरे तुम खुदा तुम मेरी चाहत हो तुम मेरे हमदम तुम मेरी राहत हो तुम मेरे धड़कन संग चल सनम युही हमारे सुन्जरा हाँ रूप है चाद सा सनम तुमारा चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करू हाँ रूतों से कहूँ आई मिलने है तू सजदा करू मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरे मन्जिल के सांसे मेरे जीवन की प्रीत मेरी धड़कन की गम ये दिल के तुम से मिल के मेरे सार ढल गए ओ मन में तुम से मिल के दीप कितने सार जल गए बहुत अच्छा गाता है लड़का अधी मा मुझे इसके पास ले चलिए बेटा बेटा मेरी पोती तुमसे कुछ बात करना चाहती है थोड़ा वक्त दो कि बेटा वो आ रहा है नमस्ते सन्नी जी नमस्ते मेरा नाम इंद्रा है मैं यहाँ आपके पडोस में ही पड़ती थी मैंने आपको कई बार मिलना चाहा लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई मेरे पिता जी संगीत के बहुत बड़े विद्वान थे इसलिए मुझे भी बचपन से संगीत का बहुत शौक है जब भी आपका गाना सुनती हूँ मैं अपने आपको भूल जाती हूँ सन्नी जी मैं बस आपको देखना चाहती थी मैंने देखने की बहुत कोशिश की लेकिन फिर भी नहीं देख पाई और आज आप मेरी इतने पास हैं लेकिन मैं अपनी आँखों से नहीं देख सकती एक एक्सिडेंट में मेरी आखें चली गई आपको देखना मेरी किसमत में ही नहीं था फिर भी आपसे मुलाकात हो गई आज मैं सच मुझ बहुत खुश हूँ हमारे घर में आपको एक बार जरूर आना होगा आएंगे ना हाँ कि एक गूर्ड म्यूस है इंदू कहां रहती है पता चल गया है उसका पूरा एड्रेस मेंने ले लिया है मिल गया है इंदू का एड्रेस मिल गया है इंदू कहां पे रहती है उसका पूरा पता हमने लगा लिया है इंदू का एड्रेस मिल गया है वो अपनी दादी के साथ एक इराय के मकान में रहती है इंदू के माता पिता नहीं है, वो अपनी दादी के साथ रहती है उसके पिता जी बहुत बड़े संगीत विद्वान थे, वो बहुत बड़े उचे खांदान की है इंदू कन्या राशी की है, वो फूलों की रानी है, तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है सनी ओके ओके, अब ये बकवास बंद करो, तुम लोग ये काम समालो, मैं एंदू से मिलकर राथा हूँ अरे रुख जाओ, अरे सनी, बहुत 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 बाग रहा है, हमने बता कर गल्ती की, अपने हम उसको बताते है और ना वो भाग था आई यार प्यार की कशिश कैसी होती है देखना वो बारिश में भाग के चला गया हम लोग चले क्या हम लोग चलेंगे तो बीमार नहीं पड़ जाएंगे क्या होते है तो हो जाएं ठीक है फॉलो मी ए बढ़िया तू इस गलत फेमे में मत रहना मैं तेरा सारा समान उठाके बाहर फेग दूँगा तो यहाँ पर तुझे कोई बचाने के लिए नहीं आएगा अगर तुने किराया नहीं दिया तो फिर क्या हो सकता है यह तू जानती है अब हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है वैसे में तू हमसे बहुत कुछ ले चुका आज तक तेरा बुरा हो नास पिटे तू बरबाद हो जाओंगा क्या बे अकलो जैसी बाते कर रही है मुझे तूने क्या समझा है इंदू मैं सनी हूं क्या सनी है मतलब बच्छोड़ से कुट्टे का बच्चा समझा था इतने लोग यहां पर गुंगे बनकर खड़े हुए हैं तू इतनी हिम्मत करके अंदार आ गया इसका मतलब तू नहीं जानता कि मैं कौन हूं कौन है बे तू इन लोगों का रखवाला हो आँ यार ऐसा नहीं लगता इसको कहीं देखा है गौड दिल्ला दादी मा प्रब्लम क्या है मकान मालिक का आदमी है बहड़े के लिए आया है मैं बैंक से दो दिन का खर्चोह किराय निकालने के लिए गए थी लेकिन बैंक बंद होगी जब लोट कर रही तो इंदू बात्रों म कपड़े बदल रही थी तब मैंने उसे देखा वैसे वो पूरी मुझी कहां दिखाई दी ब्लाउस का हुक लगाते हुए मैंने उसे देखा तादी मा किराय कितना है दो हजार रुपए बाकी है यह लो पैसे सनी जी हमारे लिए तनी दगलीव क्यों उठा रहे हैं यह क्या को पूछने वाली बात है मैडाम यह सब तो सनी के लिए मामूली बात है यह पैसे तो सनी के बंगले में जाड़ पोचा लगाने वालों की पगार से भी कम है ओहो इतने बड़े दौलत मंद होकर और इस गरीब को सिर्फ 2000 रुपे दे रहे हो नाइनसाफी हो तुम्हारी जगे मैं होता तो इन गरीबु को घर खरित कर दे देता बेचारों की किसमत खराब है सनी यहां कुछ मत करना ए बुडिया जब देखो तब पैसा नहीं है पैसा नहीं है यह बोलती रहती हो अरे पोती तो है उसे देदो मुझे सनी कुछ मत करना तुम्हारी पोती देख नहीं पाती है इसलिए तुम मुझे दमाद बना लो सब ठीक हो जाएगा इन दू को अब तेरे बारे में कोई बात गलत नहीं लगनी चाहिए तुम मुझे अगर अपना दमाद बना लोगी न बुडिया तो ये किराय के जंजट से मुक्त हो जाओगी ये घर की प्रोपटी है वो कुर्सी यार थोड़ा संभल के यार ए बुडिया तेरी उमर तो हो चुकी है पर अकल नहीं है दुबारा तु मार्केट जाएगी थोड अगर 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 उसके पैसे के साथ साथ उसी की तरह उसे जवाब देते तो मुझे शायद और खुशी होती है इंदू क्या तोने इट का जवाब पत्थर से देते तो और अच्छा होता बस यही तो सुनना था मुझे यहीजा तो से जवाब थे तो सब्सक्राइब पत्या थाध् Gott क्रवो गुशी शेद primera Kmyaweb क्षका क несा अंध्या कि अवार उसे थाध्या अएख पाईपंच्या थाका थार आलिए यहीजा हम पाहुओं! हुई खुड़े! खुँ पोँ ओुब! घँ खुब! हााँ! हुआ! बखर उदक시 को उ ajaग 넋 और प्रेश टॉ आध समुम्हिं अOW प्रेशクा झुद झुफ है न जल्द को आ беспствен क्योन प्रेश समी है र Cuando आध चल्मार! 600.000.000.000 . 700.000.000.000 . कर दोила क्या प्राइ प्लाइ सो कर दो ए Mexico वाद प्लाइ। कि अग्या का था तुने बोल क्या का था बोल क्या का था अज के बाद तो किसी लड़के की तरह पांक उठा कर भी नहीं देखेगा अरे यार सन्नी की आखों में इंदू का खुबसूरत चेरा तुने देखा क्या अरे यार पहलिया मत बुजा साब बता ना जरा सोच यार शादी तो उसकी हुई नहीं है अभी तक दोनों के बीच में रिष्टा भी नहीं है एक दूसरे को सिर्फ जानते पहचानते हैं फिर भ पूछ ले सन्नी से पूछने जाओंगा तो बताएगा ने यार वो सारी बाते अपने दिल में रखता है अब यार यह क्या मुझे लगता है कोई तेरी जान पहचानवाली आ गई है अब गदे वो तेरे लिए होगी तो पर चल पता लगाते हैं इस तरह क्या देख रहे हो तुम्हें मुझको इस हालत में नहीं देखना चाहिए जाओ अचा ठीक है जानवारों के अस्पताल से तुका बाया पता नहीं चला अबे दरिद्र यह तावेल इस तरह क्यों लपिता है ची ऐसी बाते मत करो मुझे शराम आती है हमाँ यह थी यह थ्यकुर्ट प्रस छो की घ dön कि इससे क्या हो गया यार यह नस्ल मेल की है कि फीमेल की है मुझे पता ही नही मों चलता है इसकी बॉडी क्या होants फिल्म स्टार की स्टाइल की तरह रोद रोद चेंज हो रहे हैं ऐसे पता नहीं चलेगा हमें अर्जेंट में किसी डॉक्टर से चेक कराना पड़ेगा ठीक है लेकिन अगर डॉक्टर को हम दोनों पर शक हो गया तो अरे सनी आ गया हो गया दर्वाजा को यह दर्वाजा भी तो बड़ी मुशकल से खोलता है सनी जी का कर यही है न यही यह घर नहीं यह तो उसका बंगला है आईये अंदर आईये आप लोग सनी जी की फ्रेंड हैं कि हां हां पुराने मंदिर के पास का बंगला उसने बेश दिया आपने अगर खबर की होती तो आपके लिए कार और सारे कुट्टों से सन्नी बहुत प्यार करता था आई आई ये बैठ जाए यहां कुरसी है मैठिये बैठिये वाज शाबाज एक नहीं दो दो डाबर का है ना अहां धाबर में डाबर में कुट्टा मर गया कह रहा था उसके बहुखने की आवाद से कान के मत फड़ जाते अजीब तरीके से भोग रहा है कौंसी नसल का है ये कौंसी नसल का कुट्ता है हमारी समज में अभी तख नहीं अ सनी जी नहीं है क्या सदी क्या सनी वह बोर्ड आपघ्र्र की मीटिंग में गया है अभी आ जएा इसी अ आожд है ग्लेटर्श मुझे हमझे टान करों क्या आत कुट्तों को बांग कराता हूं क्या करें इसने ओवरेक्टिंग में अभी आजाएगा सनी जी बहुत अच्छा गाते हैं ना गाना गाना तो उसके सिर्फ होबी है सन्नी एक बहुत बड़ी कंपनी का मालिक है यह बात किसी को पता नहीं है मझे तो इसने बताया तब पता चला जरह रुको मैं उसे फोन लेगा कर बात करता हूं हलो ब्रांच ओफिस है क्या एमडी साब है क्या है हेड ओफिस में गये है ठीक है मैं हेड ओफिस फोन लेगा कर बात करता हूं हलो लता मैं बालू बोल रहा हूं एमडी साब है क्या हां हां दो दो हलो सन्नी क्या कहा पांच आई रहा है क्या ठीक है सन्नी आई रहा है आप सन्नी जी की ओडिटर है क्या ओडिटर ही नहीं परस्नल सेक्रेटरी ए आरो और भी बहुत कुछ ही और मैं मैंनेजर मैं स्टेनो हूँ घर बहुत बढ़िया होगा ना जी हाँ चोबिस रूमस हैं बारा एसी आठ नॉन एसी और चार ओडिनरी टोटल टॉंटिफोर क्या हूँ सामने स्विमिंग्पूल है तो पानी में गिर जाओगी जी हाँ वेराइटी के लिए स्विमिंग ़ू भी वनवाया है सनी ने यह जैने कौन अब पानी घराब कर रहा है यह कौन हैरी स्दूंपूल ने मुल रहा है है तो क्या है मैं थकग गई हाथ निकल रही हूँ बड़ी देर से फेके जा रहे हो जूट पर जूट बोले जा रहे है तुम सब वह क्या है बेटी असल में आई यह कोटेश्वर साब इंदू यह कोटेश्वर साब नहीं यह कोटेश्वर साब है यह स्विमिंग पूल इनों नहीं बनवाया है यह खांदानी बड़े रईस हैं पूरे अरिये में बहुत बड़ा डिश लगाया है सुपह भी कोटर दोपर में कोटर शाम को कोटर और हाँ वही कोटर कोटर करके पूरी बाल्टी बरबाटते हैं इस जगह पर स्विमिंग पूल अभी तक देखा क्या मैं कैसे देख सकती हूं अंकल मेरी आखें नहीं है यह लो बातों बातों में सनी भी आ गया है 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 हलो बोलो क्या बात है तुमीना मुझे ख़बर विजवाई थी ना मेरी वज़े से आपको तकलीफ हुई सौरी सनी ज यह तुमसे किस ने कहा किस ने कहा यह तुम्हारे दोस्तों ने यह भाई साब ऑडिटर है यह बहुत बड़ा बंगला है इसके अंदर मैनेजर सहाब यह बाल्टी उठाईए यह तुम्हारा नहाने के लिए बनाये हुआ स्विमिंग पूल है सौरी इंदर इन लोगों ने जो भी कहा वो गलत है सच कहा रहा हूँ मेरा कोई बिजनेस नहीं है मैं एक बड़ा सिंगर बनने के लिए हैदराबास से आया हूँ मौका ही नहीं मिला खर्चा चलाने के लिए केबिल टीवी में काम कर रहा हूँ उस दिन पैसे देकर तुम्हारे मदद की थी तो शायद तुम्हें लगा होगा कि मैं पैसे वाला आदमी हूँ आज तुम्हारे सामने मुझे पैसे वाला बता कर ये लोग तुम्हारे सामने आज भी उस जूट को मेंटेन रखना चाहते हैं इन्होंने तुम्हारे दिल को बहुत प्यार करते हैं ना शायद इसलिए नर्वस हो गए मैं देख नहीं सकती इसलिए मुझे पर सानुभूती करके मुझे खुश करने की कोशिश कर रहे थे मुझे जूट से सक्त नफरत है जो होना होगा वो होगा ऐसा मेरा विश्वास है सन्नी जी आपके दोस्त आपकी इश्वत बढ़ाने के लिए किसी से जूट भी बोल सकते हैं इनके जूट को मेरे सामने लाकर आपने जो सच्चाई बताई है उसके लिए मेरे दिल में आपकी इश्वत बढ़ गई है सन्नी जी आपके आसपास कोई किराय का रूम खाली है क्या क्यों उस दिन सिर्फ मेरे एक बार कहने पर आपने उस गुंडे की पिटाई की इस बात से मैं खुश हूँ लेकिन उस जगरे की वज़े से एक घंटे के अंदर रूम खाली करने का ओर्डर मिला है यह घर तो है लेकिन यह बहुत ही छोटा है जिस इंसान का दिल बहुत बड़ा होता है उसका घर छोटा होने से कोई फर्क नहीं पड़ता जाओ इंदू के घर से समान लेकर आओ हाँ ठीक है ठीक है महका महका मन ये महका तुम से है मिलके हाले हाले तुम कत्मों से आ गई हो दिल में सुन ले आए महजबी ले ले दिल नजराना लब पे है हर गड़ी बस तेरा अपसाना आओ दिल से तेरा हज़ा कर तेरे हाले हाले तुम से मेरी मिल गए है नजरे धीरे धीरे चाहत से तिरे आया है यगी हाले है हाले कि फुम हो मेरे लिए जीना तेरे लिए मेरे सनम तुम मेरी आशी है कर दोदोको दोद कर दोद से तुम मेरी जरुआ दिल में जलोगे जाना तेरे लिए मेरे सनम, तुम मेरे जिंदके तो तिकल अंजानी, अब तो तु है दुनिया मेरी तुमसे है जीवन मेरा, तुझ मेहीं देखू सबेरा तुम जो नहीं, तो कुछ नहीं यारा गये डेसे तुभारे में तो पूझा करू मेहका मेहका मन ये मेहका तुमसे है मिलके हौले हौले तुमसे मेरी मिल गई है नजरे सुमसे मेरी हम तो है बस तेरे बन जाओ मेरा निदे की तेरे गपे तेरी पाते दिल में तेरी यादे तुमसे हुई आरी दिल की तुम मेने रब माना तुम मेने अब जाना तु ही मेरी जिन्तगी तु ही मेरी दिल नशी तुम हो खुशी तुम हो हसी तुम बंदगी बिन तेरे अब जीना सकूँ मेहका मेहका मन ये मेहका तुम से है मिलके हौले हौले तुम कदमों से आ गई हो दिल में सुन ले ऐ महचाबी ले ले दिल नजराना लब पे है हर घड़ी बस तेरा अपसाना आओ दिल से तेरा में स्वागत भेरे हौले हौले तुम से मेरे मिल गई है नजरे धीरे धीरे चाहत पे तेरी आया है यकी देवा अकेले तड़ते हुए दिल को आज तुमने सहारा दे दिया है अब उसे मेरे दिल से कभी दूर मत करना इंदू के साथ जो हासा हुआ वो मेरे कारण हुआ है जब तक ये सच्चाई में उसे बता ना दू तब तक संभाल लेना आज ये सच्चाई बता कर मैं उसे और दुखी नहीं करना चाहता इसलिए आज ये बात उसे नहीं बता रहा हूँ जब ये बात उसको पता चले तो वो मुझे माप कर दे मैं बस इतना ही चाहता हूँ जब वो मुझे माप कर देगे तब मेरे जीवन में सुख का सागर लहराएगा बस इतना कर दो भगवान सनी ये लो चिठी तेरी माने भेजी है सनी कहा है तेरी गैंग चिठी आई है तो कोई नहीं मनी ओर्डर आया तो सब के सब जमा हो जाते हैं तुससे पहले मुझे पर तूट परने के लिए तो चिठी पर मैं चलता हूँ प्यारे बेटी सनी को मा का प्यार भरा आशिरवाद मैं यहां ठीक हूँ तु भी वहाँ ठीक हो गया ऐसी भगवान से प्रातना करती हूँ इंडू के साथ जो हाथ सहुआ यह सिंकर बहुत दूख हुआ तु जानकर किसी का भी नुकसा नहीं कर सकता यह मैं जानती हूँ बेटा जो होना था सो वो गया तेरी वज़े से हुआ यह बात तू उसे मत बताना तेरे सिवा उसका कौन सहरा है बेटा उस संधी बच्ची को तेरी जरूरत है बेटा जब वक्त आएगा तब सारे सच्चाई पता चल चाहेगी तब तब तुझे खामोश रहना पड़ेगा बीटा तेरी खुशी के लिए ही मैं कह रहे हूँ तेरी प्यार इमा बिंदी लगा लो बेटी चीक है दादी मा इंदो तयार हो गई मैं तयार हूँ मैं तो बस अपने हिसाब से ही तयार हो गई देखा आप फिर से भूल गए न कि मैं देख नहीं सकती हूँ स्वारी दादी से कहकर ठीक से लगवा सकती थी न रहने दो उन्हें घर के कामकार से फुरसत मिलेगी तब ही न सिर्फ एक बिंदी ही तो गरत लगी है उन्हें क्यों बुला रहे हो आप खुद भी तो सही कर सकते हैं न अब चलें क्या एक मिनिट रुको अभी आता हूँ क्या हुआ भागवान ऐसे क्यों देख रहे हैं मैंने तुम्हारे बाग से इंदू के लिए एक फूल तोड़ा इसके लिए नाराज हो सुरी देवा मैं इंदू से कितना प्यार करता हूँ तुम जानते हो न तुम अकेले ही नहीं इस बाग के सारे फूल जानते हैं देखो वो भी कितने खुशी से महक रहे हैं देवा इस एक फूल के लिए तो मुझसे नाराज मत हो न प्लीज इंदू खड़ी हो जाओ क्यों अरे पहले खड़ी तो हो इस तरह मुड़ो लेकिन क्यों यह गुलाब तुम्हारे बालों में लगाना है इंदू तो हम चलें हाँ ठीक है क्या हुआ सणी जी एक मिनिट दादी मा यहां ओ जल्दी हां हां आ रही हुँ बबा ज़र ऐसे देखे क्या हुआ बेटा इंदू का सब के सही है किया देखो अब क्या कमी है बेटा महल efshmi की तरह तो लग रह以前 अब तुम्हें disrupt इसमें क्या कमी दिखाई दे रही है तुम्हें मेरे दिल का तुकड़ा है यह तुमसे जो भी लड़की शादी करेगी ना वो बहुत ही किसमत वाली होगी तुम बहुत ही नेक लड़के हो वो तुम ठीक है दादी सब कुछ ठीक है सरा एक बार देख तो लो यह कपड़े यह सब कुछ ठीक है बेटा यहां यहां पर यहां पर क्या हुआ सानी जी आप इतनी अजीब जी बाते क्यों कर रहे हैं बाहर चलना है तुमने ब्लाउस कहां पर सिलवाया है जहां से हमेशा सिलवाती हूं क्यों क्या हुआ कधे जिनको पेटिकोट सिलना नहीं आता है वो ब्ल अब चले चले डोंट बरी इंदू तुम्हारे बारे में सनी ने सारी बाते बता दी है तुम्हें एक्जाम में बैठने के लिए यूनिवर्सिटी से परमीशन मिल गई है तुम क्वेशन का सिर्फ एंसर दोगी उसी पर तुम्हारा रिजल्ट आ जाएगा तुम्हारे जैसे एक उपुडेंट के लिए मैंने इसका स्पेशल इंतजाम करवा दिया अल दे बेस थैंक यू सर थैंक्यू वेरी मच्च अरे बेटा इसमें थैंक्स ही किया बात है एक अच्छय स्टुडेंट को उससे इसका इनसाफ दिलाने के लिए मैंने अपना फर्ज निभाया है बस इस में मिनिममम जूटी थेंकिए सर इंदू अब चलें हम नमस्ते सर गॉट ब्लेस यह यह वनीला यह चोकलेट इंदू आइस क्रीम खाऊ एक्जाम्स के लिए इस हालत में भी परमीशन मिल जाएगी इसकी उमीद नहीं थी आज मैं सच में बहुत होश हूँ इसलिए एक छो एक्जाम में बैठने के लिए परमीशन मिल गई इसके बाद उसके बाद एक्जाम में पास होने की कोशिश करूँगी तुम्हारे जैसी होनहर लड़की यकिन और फर्स क्लास पास होगी हाँ उसके बाद अच्छी से कोई जॉब करूँगी और नोकरी के बाद उसके बाद उसके बाद शादी ना बढता है मैंने आपका कर उठा कर जुटा कर दिया आपके लिए दूसरा कप मंगा दू किसलिए है आपके लिए मुझे चलेग सृफ्सें औरे डोक्टर साव औरे तुम तुन नाराज हो गए मैंने तो मजाग चाण क्या समझ में आगै लoshima जोश कहां लिए dependency हाऊच्ट इसक्रीम कुछ ङर जोशा है क्या उस्योत है व менее हुआ ऐसे मोधर मािकॉन तो समझ गया आइस क्रीम में जोश्वारा क्रीम कहां से आया है ऐसे कोई बात नहीं है ऐसा खुछ नहीं है तेरे दिल के अंदर क्या चल रहा है मैंने सब पढ़ लिया यह सब तुम मुझसे क्यों चिपा रहा है तर्मा से तुम प्यार कहते हैं इस खुशी में हमें नहीं मिलवा मैं जाने बिना क्या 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 कह गया तुम्हें जर्म से नहीं दिखता क्या नहीं डॉक्टर एक हाथ से में मेरी आखे चली गई बेटा सन्नी रिश्टोफर मेरा दोस्त आये स्पेसलिस्ट है जो जर्मनी से आया है और जल्द ही लोटने वाला है अगर मुझे पता होता उससे समय लेकर इस बच्ची को उससे दिखाने का इंतिजाम करा देता डॉक्टर डॉक्टर वो कब जाने वाले हैं दो तीन दिन के अंदर उससे पहले किसी तरह उनसे अपाइटमेंट फिक्स कर सकते हैं कोशिश नहीं डॉक्टर आपको मेरी हेल्प करने ही पड़ेगी ठीक हसन्नी पहले इससे मेरे होस्पीटर में लाओ डॉक्टर बरी बेटा तुम फिर से देखोगे चलता हूं थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक्स हिंदू शेट पर थोड़ी आइस क्रीम लग गई है साब करके आता हूं हूं हाई क्रिष्णा उद्धन बस्टॉप पर मिला था सिंपल सा बात करके निकल गया आज जी बरके बैटके बात करते हैं कमाउन नहीं या मैं एक फ्रेंड के साथ हूं इसको आपन तेरे साथ दूसरी बार देख रहे ला है बहुत बड़ी आइटम पटा है रे बिल्कुल वनीला ऐसक्रीम की तरह ए उसके बारे मैं आपन तारीव कर रहा तो क्या गलत कर रहा है उसका शेव गठीला बदन देख कर तो चुश आ जाता है उट्टी सिधी बात कर कंगोरो कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि कर रहा है आर मुझे नहीं चाहिए तो चोड़ दे हमुझे अ कि अ मर जाओंगा इंदू चले यहां से सनी जी आप आगए देखिए देखिए कृष्णा को देखिए यहां पर भी आके तोड़ पोड़ कर रहा है उसी की वज़े से आज मेरा यह हाल हुआ है सनी जी असल में क्या हुआ तुम्हें पता नहीं है नहीं सनी जी उसे मैं अच्छी तरह से जानती हूं वह एक नंबर का मवाली है उसे कितनी बार घुंडागर्दी करते हुए देखा है मैंने हाँ हाँ मैं आज अन्दी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से मैं आज अन्दी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से मैं आज अंदी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से अधर दो चाय ले क्याना लाओंगा पहले दोनों पिछला हिसाब किलियर करो अपने जेब से पैसे निकालो उसके बाद ही चाय मिलेगी बहुत महान आज में हो तुम करतार तुम अगर दो चाय दे दोगे तो तुम्हारा ख़जाना खाली हो जाएगा ऐसा यह भर देंगे यार अब ऐसा नहीं चलेगा भाई पुराना हिसाब चुकाओगे तो ही चाय मिलेगी यह क्या यार आज कल यह बहुत स्ट्रॉंग फैसला डबल स्ट्रॉंग करतार भाई एक प्लेट पकोड़ी देना एक नट लाता हो स्वामी अरे राम हरे राम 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 हरे अरे यार मुझे एक डाउट है यहां खाना बंद करना चाहिए ऐसा डाउट तुझे क्यूं हुआ लेकिन यह भाई ने तो पकोड़े का ओड़ा पकोड़े खाना में छोड़ दिया करतार के होटल का पकोड़ा खाने नीचे यह करेक्ट है चाहिए तुझ भूल गया है जो पकोड़े खाते हैं उसमें बड़े का बेजा है मुझे लेगपीस मिला था फिर सब लोग क्यों खाते हैं वो चोरी से मिलाता है सबको थोड़ी म हाँ हाँ हमने ओडर दिया तो लोकल चाह भी नहीं दिया अभी इस पेशल चाह क्यों दे दिया और इसके बाद चाय कॉफी हॉलिक्स बूस्ट बॉन बीटा इडली उपमा डोसा पूरी बाजी सब मिलेगा सब लाके दूँगा मेरे भाई मेरे पेट पिलात मत मारो भाई मत कस्टमर को भगाना शुरू किया तो सुपर चाय देने लगा अगर इसके होटल को मेंटेन करने लगे तो दूद वाली देखो स्वामी के जाता ही पाटनर आ गया आओ सन्नी बहुत सही वक्त पर आयो देखो ओडर देते ही स्पेशल चाय आ रही है ए बालू तेरे पास चार हजार चार हजार में कितने शुनियों होते हैं मुझे पता नहीं है इतने पैसे किसले चाहिए तुझे चर्मिनी से एकाई स्पेशलिस्ट आ है इंदू को वहाँ दिखाना है हमारे पास होते तो चार लाग भी दे देते लेकिन डॉक्टर का अपाइंट में मिल गया क्या हा मा यहार क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है कि महारे अच्छा सुनों यह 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 आंगोटी तुम बेच सकते हो क्या यह क्या सन्नी माने तुझे बड़े प्यार से दिया है यह ऑंगोटी बुरे वक्त में भी तुने इसे नहीं निकाला एक लड़की के लिए तु इसको मैं इनने इंदू के लिए अंगूठी बेची है जानकर मा खुश हो जाएगी इसी बेचकर जल्दी से पैसे लिया प्लीज सुन भाला भाई और निककर अजयर वहीं निककर वाला भाई अब मुझे दम नहीं है तुम सहीं बताओ तुम आडरस जानते हो यह नहीं जानता हूं तू किसे बात कर रहा जानता है इस शहर के हर गली का एड्रेस में जानता हूं तू कहता है मैं ने जानता बैठो यहां बेठाकर मुझे पागल खाने बिजवाओगे यह बात निये दास यहां से स्ट्रेट जाकर राइट को मुढ जाना चौड़ वे चौड़ चौड़ बैठा नहीं होने वाला मैं तेरी मुंडी परस्ट क्लास है इचे से देखने में इतनी सुंदर है तो आगे से देखने में तो कयामत होगी किसका रश्ता देख रही हो तुम लोग बसका यह लड़की अपने मादव जैसी लग रही है ना यहां तू क्यों क्यों कर रहा है हो ना हो भाई यह मादव मादृ बन बड़ी शान से पुझा करने वाली हूँ अरे मादव मुझे लाइन मारने के लिए ये मावाईली लोग ट्राई कर रहे हैं इन्हें मत देखो आप किरकार तू धीरे धीरे करके मादरी बन गई तुझे किसी की नज़र न लग जाए समझी ये मिश्टर लेडिज लोग के सामने तुम एसी वलगर बात ये मत करो तुम्हारे मावाईल नहीं है क्या अजटा जोड़े अपना फ्लैश बैक भूल गई क्या एबल का कनेक्शन देते हुए तू चोरी से मुझे से लिपटकर मेरे पैरों पे अपने पैर रखती थी तो फिर अभी इस तरह से बात करने का क्या मतलब कोई मतलब नहीं है एक मिनिट रोको देदी डंडे वाली देदी कत्रा हमारी तरह फ्लू मोशन में बढ़ रहा है वाली यह मेेरे एरिया है तुम जैसे मौ वालियों को अरेस्ट कर नहीं मेरा मकसद है और तुम जैसे मवालियों को सड़क पर गुमने की बच़े लोकक अप में होनाी चाहिए यह सली पॉज़े कहा पसाद यह है एँ होगा है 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 कि अध्याइट वह सब्सक्राइब बस्में जाना है चला शेले हैं विनायक में दू कुट्टर को दिखाने की कोशिश कर रहा हूं विनायक अगर तुम चाहो तो उसे दोबारा आखों की रोश्णी मिल सकती है मुझे नहीं चाहिए ऐसा क्यों हमेशा तुम उससे मांग के लेते हो आज मैं दे रहा हूं तो तुम मना कर रहा है वह मा ने इस बर मनियादर नहीं भेचा है गाहों से टेलिग्राम आया है टेलिग्राम मा मा अब नहीं रही संदी तुम्हारे सारे दोश्ट लोग तुम्हारा मनियादर आया सोचकर देखोना खुशिया मना रहे हैं संदी जी तो आप जर्ण यहां है क्या थे असने महर्मानी करके यह आगे बाद किसी को मत बताएं कि बाद मैं बताऊंगा अभी जाए तेरे कहने के मुताबिक मैं अंगुठी बेच कर पैसा लाया हूँ छे पता होता कि मनियॉडर आ गया है तो मैं मा के दूई यह अंगुठी नहीं बेचता यार बालू अब सब कुछ खत्म हो जाया सनी जी डॉक्टर के पास कब चलना है चलते हैं मैं आता हूँ अप्टर्य लु छी खाँ्टर के अवर्ण बालू God हुआрахए्ड़ दुआ, प्रॉँश मा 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 करheus मा आज आपने फूल नहीं लगाया फूल मुर्चा गए हैं चलो दादी मा क्या बेटी हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं अच्छा सनी आप ही है ना हाँ डॉक्टर ने आपको अंदर बुलाया है कि कम ओन सनी डॉक्टर ये मिश्टर सनी रिष्टो फ़र लीज बी सीटेड चेकप हो गया है ये तुम से कुछ बात करना चाहते हैं कुई बात नहीं डॉक्टर जो कुछ कहना है मेरे सामने कहिए ऐसे पढ़ने से आखो की रोशनी पुरी तरह जा चुकी है ऑप्रशन के बाद भी ठीक होना ना के बराबर है अफ्री बात करना चाहते हैं देखो ये रिप्रेस हो जाए कि इसले के बात करना चाहते थे दोंट वरी सनी एवल गिव लेटर टू आइबैंक और आइटो रमेश हैट अधू रभ देपार्मेंट ये विल दो बेस्ट थेंक्यू डॉक्टर थेंक्यू सो मच्छ डॉक्टर ने आइबैंक के लिए लेटर दिया हैं लेट्स गो एंट ट्राइए थेंक्यू डॉक्टर अल दा बेस्ट इंदू चला हाँ सिंगे संदी जल्दी चले यार क्या हुआ पोस्ट मेंने सब बता दिया है तू चले यार चल चलो आजा संदी क्या हुआ संदी जी दर्वाजा खोलो कुछ नहीं दो आज अगे है भीटा अरे तिरे मातुँ जि देंके बंगरी चले गई रे मा का है मा काई मा काई वे इसे सम्शान गाट लेकर गय हैं उसका अंतिम सांस्कार करने के लिए भीटा मा ए सनी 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 रूग जा सनी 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 शांत हो जा समझ जा मेरे भाई समझ जा सनी मुझे आखरी बार मा के दर्शन करने का मौका भी नहीं मिला भाई तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया ये बात नहीं सनी तुझे खबर विजवानी के हमने बहुत कोशिच की लेकिन मा ने रोक दिया अपने अंतिम समय में माने इंदू के लिए अपनी दोनों आखे दा इंदू बेटा सनी इस वक्त अपनी मा को लेकर बहुत धुखी है और वो अक्यला पड़ गया है तुम जाकर उसे होसला दो बेटा सनी जी इंदू तुम देख सकती है हाँ इंदू तुम इस दुनिया को जरूर देखोगी मा अपनी दोनों आखे तुमारे लिए चोड़कर गई है अब तुम जरूर देखोगी मा की आखों से तुम देखोगी मैं जानती हूं सनी जी कि इस वक्त आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी सारे गम को सीने में चुपा कर सिर्फ मुझे खुश देखने के लिए मेरी परीक्षा ले रहे हैं आप सनी जी अगर मैं नहीं भी देखूं तो उससे मुझे फर्क नहीं पढ़ने वाला मैं भगवान की मर्जी समझ कर आपकी आँखों से देखूंगी लेकिन एक बात मेरे इस मन में रह जाएगी जो मेरा सहरा बना जो मेरे लिए जी रहा है उसको मैं अपने मन की आँखों से द जानते हैं क्यों मैंने आपकी मम्मी को नहीं देखा लेकिन उन्होंने अपनी आँखें देखकर मेरी जिंदिगी में खुशियां बहनने की कोशिश की है उस देवी जैसी मा को भी भगवान ने अपने पास बुला लिया पथ मोंने तुमें देखने ही सकती लëकिन अब मैं आपकी मां की आखों से आपको एक बार देखना चाहती हूं मैं एक बार अट आपने जिस इंद्रा को एडमिट किया है उसको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके सारे टेस्ट मैंने कर लिए हैं उसका उप्रेशन करने के लिए शी परफेक्टली ओल राइट आई बैंक को मैंने इंफॉर्म कर दिया है जल्द उप्रेशन कर लेना चाहिए थैंक यू ड आपकी माने इतने प्यार से जो आखे दिये उसके काम आ सकती है आपकी माने इतने प्यार से जो आखे दिये उसके काम आ सकती है देखो भाई एक बेटा होने के नाते अपने पिता के लिए तुम्हारी तड़प मैं समझ सकता हूँ एक डॉक्टर की हैस्सेट से कह रहा लाइन साल मिलना बहुत मुश्किल है। आप एक बार पूना में ट्राइ कीजिए। नहीं डॉक्तर, वहाँ पर किड्नी देन वाले वेक्ति नूँ एवी ब्लड शुगर है। इसलिए उस दी किड्नी किसी कम दिने एस्तर डॉक्टर ने क्या है। अगर आप उना नूँ कोई मिल गया तो ओ मैंनू फोन करांगे। किसी भी तरह करके मेरे पिताजी नूँ बचा लो डॉक्तर साब प्लीज। मैंने अपसे अभी-अभी कहा ना, ओ नेगेटिव ग्रूप का आदमी मिलना वाकी बहुत ही मुश्किल है। और अगर वो मिल भी जाए, तो इसकी क्या गैर आपरेशन का पैसा जमा करके मैं ग्यारा बजे तक पूना पहुंच आओंगा। ऑप्रेशन के किन्हा जमा करना है। एक लाख, एक लाख, दस लाख भी खर्चा होए तो परवानी। इत्थे इंदू दी जिम्मदारी मेरी, उत्थे मेरे पिता जीनू बचान दी जिम्मद लेकर आती हूं बेटा। ठीक है तादी मा। अरे बेटा, अभी नर्स कहके गई है, शाम को आपरेशन करेंगे। तुम्हारा हैसान का बदला, मैं इस जीवन में कभी नहीं चुका पाऊंगी। भगवान तुम्हें खुश रखे बेटा। अब तुम लोग बाते करो, मैं नाश्ता लेकर आती हूं। अपना जरूर सच होगा। जब मैं अपनी आँखों से आपको देखूंगी उस वक्त की हुशी में। इंदू, बैचाओ, बैचाओ, इंदू, ये मौका तुम्हें इतनी जल्दी नहीं मिलेगा। आप ऐसा क्यूं कह रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है। ऑपरेशन के बाद ज सामने ना रहू तो मतलब आपको देखने के लिए मुझे एग्रिमेंट साइन करना होगा। चेचे, तुम ऐसा क्यों समझ रही है। सनी जी, आप हमेशा मेरी मन में रहे हैं। मैं आपकी पूजा करती हूँ। जब मैं देखने लगूंगी, तब आप मेरी सामने नहीं रहोगे। तब तो मेरा देखना ना देखना कोई माइने नहीं रखेगा सनी जी। सनी जी, मैं आपको अंधेपन का साहरा ही नहीं, अपने जीवन भर का साथी भी समझने लगी हूँ। बगवान के लिए आप मेरा ये सपना मुझ से छीनने की खोशिश मत गीजिए। अपरेशन होने के बाद सबसे पहले मैं सिर्फ आपको देखना चाहती हूँ। उस वक्त मेरे सामने आप रहेंगे, इसी आशा से मैं ऑपरेशन थेटर में जाओंगी। हाँ। आपको देखना चाहतं है। झाल प्जाल कि याद्रियों कुरुबिया थ्यांदे, मुंबाइ से हैद्राबाद जाने वाली 7001 पुटें सागरेस्टर्स थोडी दिल में तीन नमर्टाइपों पराड़ है इसक्राइपों आप हैद्राबाद जा रहे हैं मैं अभी हैद्राबाद जा रहा हूं एक छोटी सी मदद करेंगे प्लीज, इस सूटकेस का ध्यान रखेगा, मैं अभी बातरूम जाकर आता हूं ओके, थैंक यू इंस्पेक्टर इस सूटकेस में भूलो मैं भूलो जोटे सुटकेस में अभी आए, मैं कुछ नहीं जाता, यह बैख मेर आनी है आनी है इस सुल्ए जोटे सुल्ए जोटे सुल्ए जोटे आप इतने साल जेल में रहे ये बात इंदू जानती है क्या वो नहीं जानती है पहले में इंदू की नजर में एक शरीफ इंसान था अगबार में फोटो छपने के बाद उसके और दुनिया के लिए टेर्रिस्ट बन गया हो लेकिन इस वक्त इंदू हैदराबाद में कहा है कै कैसी है ये बात अपनी जानते हैं इंसान अपने दिल में जिसको बसा लेता है उससे दूर होने के बाद उससे कितनी टेंशन होती है ये बात आज आपसे मुझे पता चली अब इंदू को कहा तलाश करोगे वो जब तुम्हें मिलेगी उसका रियक्शन क्या होगा ये जानन यहां पर नहीं थोड़ा और आगे लो थोड़ा आगे पीछे कलके मुझे कब से घुमा रहे हैं खुद को तो आपको पता नहीं के कहां जाना है थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा है वो लोग यहीं पर तो रहती थे रोड के दोनों तरफ छोटी छोटी दुकाने हुआ करती थी अब तो एक भी नहीं यहीं तो बात है साथ साल के अंदर यह एरिये का नक्षा ही बदल गया ह है यहां पर डेवलप करने के लिए कॉर्परेशन वालों ने यहां के सभी लोगों को दूसरी जगा शिफ्ट कर दिया है अब यहीं में रोड बन गया है पता नहीं बड़सोबाद कहां से चले आते हैं तुम बाहर उत्रो साथ साल पहले का एडरस लेकर मेरे आटो का टाइ हलो यहां एक घड़ी वाला टावर था तुम्हें पता है घड़ी वाला टावर मैं तो कभी देखा नहीं शाप जी मुझे पता नहीं है यहां पर केबल टीवी वाले कोटेश्वर राव रहते थे उनका एडरेस बता सकते हो मैं पांच-छे साल से नौकरी कर रहा हूं मैं त हाई सब यहां पर नंदू जी की एक होटल हुआ करते थी इस वक्त तो कहां पार कुछ पता है अच्छा वह पंडी जी चायवाले के बार बेकर है उन्हें दूसरी जगर देखकर यहां ब्रिज बना दिया गया है अभी सिर्थ एक मंदिर बचा है दुर्गा माता का कि अधिने साल होगा इंद्रा को देखे वह कोई बात नहीं तू तो मिल गया न कहां यार तुम्हारे सब साथी इंदू कहा है कोटिश्वराव कहा है पालू कहा है और सब लोग कहा है खेर चलो तू तो मिल गया न बस अब मेरी हिम्मद बढ़ गई है हाँ इंदू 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 इह गाले रोको इह गाले रोको अरे दास सन्नी दिखाई दिया यार कहा है वो यहां कबा है पता नहीं कबाया लेकिन गाली के पीछे दोड़ रहा था चल देखते हैं इंदू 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 घान। और नाल आपका हाओ आपको यान। हुआ है हुआ है मुझों से बात करनी है अरेस्टिम लडी बगर कि व कि अरेस्टिम कि अर्डीज कि अरुआ कि अरुआ इसको डगे जिमन अलो अरुआ आज़े सब्सक्राइब करें करें कि असनी प्रेंट कि असनी असने प्रेंट में बच्छा है हाँ मैडम नाम क्या बताया सब्सक्राइब मैं यह सनी हो उसे यह बताने का मांका मुझे कभी नहीं मिला तुम अपने मन में जांग कर देखो मैं आज भी रहीं पहचान सको तो पहचान जाग क्यों बे दिखाई नहीं देता क्या अरे क्यों इतना चिला रहा है भाई पीड कम रखो गाड़ी के ओपर सायरन होते हुए भी इसनी स्पीड में गाड़ी लेकर आ रहे हो इसमें रिक्षा वाले की क्या गलती है चलो ठीक है ठीक है की गई गलती के लिए अगर तुम एटी सिक्स रुपीज फाइन भर देते हो तो ही तुम यहां से जा सकते हो वरना नहीं यहां अटो ड्राइबर तो कुछ नहीं बोल रहा है तू कौन होता है बोलने वाला एक इसज़त से बात करो एंव पब्लिक वैसे तो रिष्टे में तुम मेरे भाई लगते हो इस वक्तुम यूनिफॉर्म में है इसलिए बाते कर रहे हो तुझे पता नहीं क्लेक्टर मैड जिमें क्या कर रहे तो तुझे क्या हो गया है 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 सनी अरे तेरा यह हाल किसने कर दिया रहे है इसे नहीं सनी तुझे किसने मारा किसने मारा तुझे बता मुझे बता मुझे सनी होश में आजा बेटा बता मुझे क्या हुआ बता सनी सनी बता मुझे सनी सनी बता मुझे सनी किसने मेरे पच्चे सनी को मा रहा है बता रहे बता क्लेक्टर साब को ये बात पता से लिए जानता है क्या होगा क्या हो जाएगा क्लेक्टर साहिबा ने इसे मारने के लिए हमें आज इस दिया था कि यहां पर किसी के जिंदी की और मौत के सब आला है पंतर मिर्ट के लिए मीटिंग रुख भी गई तो क्यों फरक ने पड़ेगा हो के लेक्टर में इंदू बहारा बहारा इंदू कि इंदू इजयत से जाकर उसे मां भी मांग ले क्यों चिल ला रहे हैं जजबात में बहागया था में साहब माफ कर दीजे गलती हो गई पुलीस वाले ने मालकर जीप पे किसको डाला आपको पता है पता है पता होते हुए भी तुमने उसे मरवाया मेरे कहने पर ही पुलीस प्रेस्ट किया है तो आप क्या कर लेंगे तुम अपनी ऑउकात भूलकर बाते मत करो मैं कुछ नहीं भूली हूँ लेकिन आप फुद अपनी उखात भूल रहे हैं मैं बिल्कुन कभी नहीं हूँ आज तुम एक बड़ी और बन चुकी हो जिसके हाथ में कानून है एंकार स समझ बाएगी कभी जब तुम रोटी की एक एक निवाली के लिए मुहताज थी उस समय उसी बंदे ने तुम्हारा साथ दिया था बड़े बड़े लोग भी एक ही दिन में खाक में मिल जाते हैं लेकिन इंसान को अपनी इंसानियत भूलनी चाहिए आज इतनी बड़ी बन चुकी हो कि इंसानियत के धन को भूल गई हो तुम तुम नारी कहलाने के लाइक दियो इन्हें गेर से बाहर निकालो हिंदू अगर अंजाने में तुछे गल्ती हुए तो जाकर उससे माफी मांग ले ऐसा नहुआ तो दुबारा कभी उससे नहीं मिल मुझी हो जह थूल ये डिल नजर बस तुब ऑटीा ग नचार आद गजाय हांज, स मेरे सनी जी कौन है बताओ ना है आप कौन है मेरा नाम इंदू है आप ही इंदू है क्या यह गाना तुमें सनी ने सिखाया है क्या तुम जानती हो कि वह कहां पर है सत्यम्षिवम सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम हिदय में बसती तुम मेरे दिल की दुम्रानी तुने ना पहचाना मैं हूँ तेरा दीवाना प्यार में तेरे तो कर दू जा कुरबा खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तू आये सच में मिलीना कभी तेरी पूजा करना मेरा दिल ये चाहे सन्नी जी आप मुझे छोड़कर इतने दूर क्यों चले गए थे ना क्यों चले गए थे मैं आपके आने की रह कब से देख रही हूँ कहां चले गए थे आप सन्नी जी मेरी वज़े से आप कितनी तकलीफ से नहीं पड़ी आप मुझे खुद नहीं बता सकते थे कि सन्नी आपका नाम है और आज मैंने ही आपको अरेस्ट करवाया तब भी आपने नहीं बताया कि सन्नी जी आप हो मुझे बता नहीं सकते थे क्या अपरेशन होने के बाद जब पट्टी खुल रहे थी तब सबसे पहले आपको देखना चाहती थी सन्नी जी आज मैं जिस पोजीशन पर हूँ वो सिर्फ आपकी वज़े से है यह और यह सब कुछ सिर्फ आपकी वज़े से है सन्नी जी आपक मुझें प्रूका पह्षान में नहीं पाई सन्नी जी मुझे माफ कर दीजी मुझे माफ कर दीजी एंदो है मैं मैं की दे़REE त्यम्शिवं सुन्दरं, ओ मंगलं मंगलं, लव ही जिन्दगी है, लव ही बंदगी है, तुझे ढूंड ये नजर, तन्मन हम हारे, बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे, तु है जुनू, तु है सुकू, तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे, सत्यम्शिवं सुन्दरं, ओ मंगलं मंगलं,